हेलो बच्चों, नमस्कार, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आप सभी का Rojgar with Ankit चैनल पर। तो क्या हाल है सभी के? बच्चे जुड़ेंगे, क्लास थोड़ी सी पंद्रह मिनट लेट थी क्योंकि मुझे कुछ चीज़ ऐड करानी थी आपके क्वेश्चंस में, है ना। तो वो मैंने टी, हमारी टीम से मैं तुरंत के तुरंत ऐड करा के, ऐसा नहीं है कि मैं कहीं लेट हो गया कहीं चला गया, वो मैं ऐड करा के बस थोड़ा सा टाइम लिया क्योंकि चीज़ थोड़ी सी लेट चली आई, लेकिन क्वालिटी वाली चीज़ आपके पास जानी चाहिए, आप जानते हैं अच्छे से, है ना। तो क्या हाल है सभी के, बताएंगे जल्दी से। mensuration आज क्षेत्रमिति चैप्टर हम लोगों का चलेगा। बहुत सारे स्टूडेंट इससे घबराते हैं कि सर mensuration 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 कैसे होगा। अच्छा, होता क्या है पता है, हम लोग जब छोटे से थे, या फिर आपने एक स्टोरी सुनी होगी कि जो माँ होती है ना अपने बच्चों को डराती है, बेटा बेटा सोजा गब्बर आ जाएगा, सोजा गब्बर आ जाएगा, सोजा भूत आ जाएगा, वो उसको डराती थी, तो वो डर उसके अंदर बैठ गया फिर, और फिर उसको लगने लगा कि अगर मैं नहीं सोया ना तो भूत आ जाएगा। तो वही डर आपके अंदर एक बैठा हुआ है कि mensuration mensuration हमसे नहीं होगा। आपके जो सीनियर थे जो पहले लग चुके हैं या फिर जिन्होंने तैयारी करके छोड़ दी है, उन्होंने आपके अंदर एक डर डर घुसाया हुआ है कि mensuration मत पढ़ना बेटा, mensuration नहीं होगी। तो वो आपने पढ़ी भी नहीं है, लेकिन आपके अंदर एक डर आ गया कि mensuration. आप अगर mensuration को पढ़ोगे ना, फॉर्मूलेज रट लोगे आप mensuration के, तो मैं कह रहा हूं इससे आसान कोई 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 सवाल ही नहीं है। इतना सिंपल सा आपके स्पेशल, अगर मैं ssc GD की बात करूं ना, तो इतना सिंपल सवाल mensuration से बनेगा, इतना सिंपल बनेगा, आपको लगेगा कि यार ये मैं अगर फॉर्मूला पढ़ जाता ना तो ये सवाल मेरा पक्का कंफर्म ठीक हो जाता। जिन लोगों ने पहले एग्जाम दिए होंगे वो भी जानते होंगे कि mensuration के जो सवाल आते हैं बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल सीधे सवाल आते हैं, और जब अगर उनको फॉर्मूले याद नहीं होते ना तो सबसे ज्यादा अफसोस उनको इसी क्वेश्चन का होता है कि यार अगर ये फॉर्मूला मैं पता पड़ जाता ना कि वर्ग के वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है अगर हमें डायगोनल दिया हो तो डायगोनल स्क्वायर बटे दो होता है, या फिर आपसे पूछने लगे कि अगर बेलन है, बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, अगर मुझे ये पता होता, या फिर घनाभ है, घनाभ का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल टोटल सरफेस एरिया होता है two L B B H L H, अगर ये मुझे पता होता तो मैं इस सवाल का आंसर कर जाता। लेकिन ऐसा अफसोस आपको ना हो। बढ़िया है कि थोड़ी सी कठिनाई आपको पढ़ने में हो सकती है, थोड़ी सी आपको नया चीजें लग सकती हैं, थोड़ा सा आपको लग सकता है कि यार इतने बड़े बड़े सवाल हैं, कैलकुलेशन थोड़ी सी अजीब लग सकती है, लेकिन अगर एक बार आपने ढंग से पढ़ लिया तो mensuration का एक सवाल या एक से दो सवाल आपके कंफर्म ठीक हैं, ये मेरा आपसे वादा है, ठीक है। जो चीज मैं आपको mensuration में पढ़ाऊं वो चीज आप ढंग से पढ़ लेना बस, ठीक है, वो चीज आप ढंग से पढ़ लेना जो मैं आपको पढ़ाऊं। वॉइस में क्या दिक्कत आ रही है भाई, हैं? एक बार देखना, चेक करना। अब ठीक है वॉइस? नहीं, वो माइक को पास में लाने के पास होती है। अब देखिए, चेक करना।
भाई ठीक आ रही है वॉइस तो यार, वॉइस में क्या दिक्कत है? सही है, सही है, सही है, हाँ चलो ठीक है भाई, स्टार्ट करें। mensuration में क्या क्या हमें पढ़ना है, सबसे पहले मैं वो चीज आपको बता देता हूँ। क्षेत्रमिति चैप्टर का नाम है आपके का, इसमें हमें पढ़ना क्या क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हमें पढ़ना है त्रिभुज, त्रिभुज ट्रायंगल जिसको बोलते हैं, ट्रायंगल जिसको बोलते हैं भाई, ट्रायंगल भी बहुत सारे होते हैं, वो चीज भी मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से ट्रायंगल होते हैं और क्या क्या उन ट्रायंगल का एरिया होता है, ठीक है। mensuration two D, two dimensional है, टू डायमेंशनल जो mensuration होती है सर क्या फर्क होता है टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल, टू डी और थ्री डी में? टू डी में बच्चे हम क्षेत्रफल तक निकाल सकते हैं और थ्री डी में हमें वॉल्यूम आयतन निकालना होता है, ठीक है। तो टू डायमेंशनल हम क्षेत्रफल वाली अभी mensuration पढ़ रहे हैं, तो ट्रायंगल हमारा टू डी में आता है। दूसरा बच्चे हमें पढ़ना है टू डी में, टू डी में पढ़ना है हमको चतुर्भुज, चतुर्भुज पढ़ना है, क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल पढ़ना है। क्वाड्रिलेटरल भी कई तरीके का होता है। क्वाड्रिलेटरल होता है एक तो भाई चतुर्भुज यानी कि चार भुजाओं वाली कोई आकृति है ना, उसको चतुर्भुज बोलते हैं। अब चाहे वो वर्ग हो वो भी चतुर्भुज होगा, चाहे वो आयत हो वो भी चतुर्भुज होगा, चाहे वो आपका आ, क्या हो पैरेललोग्राम हो, समांतर चतुर्भुज हो, चाहे समलंब चतुर्भुज हो, सब चतुर्भुज में आएंगे चार भुजा वाले। त्रिभुज जो भी तीन भुजाओं वाली आकृति है वो सारी की सारी त्रिभुज में आती है। जैसे आपका आ, आपका समकोण त्रिभुज हो गया, आपका राइट एंगल, राइट एंगल तो हो गया, आपका आइसोसेलेस हो गया जिसको बोलते हैं समद्विबाहु, समबाहु, विषमबाहु, ये सब हमारे त्रिभुज में आते हैं। तो ये दो चीज हम यहाँ पर देखेंगे, त्रिभुज और चतुर्भुज पढ़ेंगे। सर्कल भी देखेंगे, सर्कल जिसको वृत्त बोलते हैं, ठीक है, सर्कल भी हम लोग देखेंगे। और फिर चौथे नंबर पे पॉलीगन भी हम पढ़ लेंगे, ठीक है, बहुभुज भी जिसको बोलते हैं, बहुभुज जिसको बोलते हैं, इसको पॉलीगन भी हम लोग पढ़ लेंगे। ये चार चीज हमें पढ़नी है किसमें, टू डायमेंशनल में, टू डी जो मैं सॉरी टू डी mensuration में हमें क्या चार चीजें पढ़नी है। बच्चे आपकी जो क्लास होगी mensuration की, आज क्या है आपका वेडनेसडे है ना, हाँ थर्सडे है आज, तो थर्सडे अभी आपकी mensuration चलेगी, फ्राइडे भी चलेगी, और अगर ज़रूरत पड़ी तो सैटरडे भी mensuration में चला दूंगा। तीन दिन आपकी थोड़ी सी लंबी डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे की क्लास करके mensuration को हम कंप्लीट बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं टू डी भी और थ्री डी दोनों, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपकी कुछ चीज छूटेंगी। लास्ट चैप्टर है आपका ये भाई, डी आई है, डी आई को कोई चैप्टर मत मानो यार। डी आई आप दुनिया भर की क्लास मैंने आपको यूट्यूब पर कराई, दुनिया आप डी आई डालोगे ना, D I by Deepak sir, दुनिया भर की मेरी क्लास मिल जाएंगी। एक क्लास को बैठ कर देख लो, सारी चीजें एक्सप्लेन की हुई हैं ढंग से। हालांकि डी आई का क्वेश्चन ssc gd में बहुत कम आता है, रेयर केस में आता है अगर आया तो, ठीक है। तो आपका ये लास्ट चैप्टर आप इसे बोल सकते हो कि ये आपका लास्ट चैप्टर है और इस अंत भला तो सब भला, अंत है तो सबसे अच्छे से हम इसको चैप्टर को करेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं त्रिभुज से। बच्चे स्टार्ट करते हैं त्रिभुज से। आप देखेंगे एक बार त्रिभुज जो है वो चार त्रिभुज हैं बच्चों हमको पढ़ने हैं, चार ट्रायंगल हैं जो हमको पढ़ने हैं। इनके फॉर्मूलेज मैं आपको लिखवाऊंगा। दो रंग के पेन ले लो और कॉपी में बहुत अच्छे से फॉर्मूलेज लिखना, क्योंकि आपका जो mensuration है ना वो सारा बेस्ड है आपका फॉर्मूलेज पर। फॉर्मूले आते हैं, mensuration आती है। फॉर्मूलेज आपको नहीं आते ना तो आपको mensuration नहीं आती, ठीक है, ये मान के चलना। तो चार तरीके के बच्चे हमको त्रिभुज पढ़ने हैं, समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु, समद्विबाहु और समकोण। इनके फॉर्मूलेज मैं आपको लिखवाऊंगा चारों के, इनके ऊपर सवाल भी मैं आपको कराऊंगा और फिर इसके बाद हम चतुर्भुज यानी कि क्वाड्रिलेटरल के ऊपर चलेंगे। डीआई, अरे ग्राफ भाई, ये कह रहा है डीआई क्या होता है, ग्राफ, पाई चार्ट, ये सब जो होते हैं डीआई होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं समबाहु त्रिभुज से, ठीक है, स्टार्ट करते हैं समबाहु त्रिभुज से। समबाहु त्रिभुज से अगर मैं स्टार्ट करूं, या समबाहु त्रिभुज से पहले भी अगर मैं आपको त्रिभुज ही बताऊं कि त्रिभुज क्या होता है, वो चीज सबसे पहले इंपॉर्टेंट है। अगर मैं आपको बताऊं त्रिभुज ही क्या होता है, तो त्रिभुज मैं यहां पर बनाकर दिखाऊं अपनी कलाकारी। बच्चे इसको बोलते हैं त्रिभुज, ठीक है। आपके सामने जो है तीन भुजाओं वाली आकृति होती है, इसको बोलते हैं त्रिभुज। यानी कि अगर मैं इसकी ये साइड ए मान लूं, ये साइड बी मान लूं, ये साइड अगर मैंने सी मानी, तो तीन इसकी भुजाएं होगी। और अगर मैं मानूं यहां पर किसी एक बेस पर, ये बेस होता है इसका बेस, इसको आधार बोलते हैं बच्चे, इसको आधार बोलते हैं, आधार को आधार बोलते हैं। अगर मैं यहां पर एक 90 डिग्री के कोण के साथ कोई एच ऊंचाई डाल देता हूं, हाइट, जिसको क्या बोलते हैं, ऊंचाई। ये लिखते रहेंगे कॉपी में, ये सब लिखने वाली चीजें हैं जो मैं आपको बता रहा हूं, सारी की सारी लिखने वाली चीजें हैं। कोई भी त्रिभुज है, फिलहाल त्रिभुज पढ़ा रहा हूं, त्रिभुज, समबाहु तो बाद में चलेंगे, त्रिभुज, ठीक है। तो इसका जो क्षेत्रफल होता है ना, किसी भी त्रिभुज का बच्चे जो क्षेत्रफल होता है, जो एरिया होता है, वो होता है आपका क्या, एक बटे दो गुणा आधार और गुणा ऊंचाई, आधार गुणा ऊंचाई। बहुत सारे बच्चों को ये टॉपिक बोरिंग भी लग सकता है क्योंकि ये समझने में दिक्कत करता है, ठीक है। तो भैया एरिया इक्वल्स टू क्या होता है, बेस इंटू हाइट। आप ऐसे भी इंग्लिश में भी लिख सकते हो, एक बटे दो इंटू बेस इंटू हाइट किसको बोलते हैं, एरिया ऑफ ट्रायंगल, त्रिभुज के क्षेत्रफल को बोला जाता है एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई। ये तो इसका क्षेत्रफल हो गया बच्चे। अब त्रिभुज तो छोड़ो, अब त्रिभुज तो छोड़ो, किसी भी आकृति का आपसे अगर परिमाप पूछ लेना, अगर आपसे कहे परिमाप क्या होगा, क्या पूछे आपसे, अगर आपसे पूछे परिमाप क्या होगा यानी कि पेरीमीटर क्या होगा, याद रखना इस बात को जो मैं बताने वाला हूं।
किसी भी आकृति का आपसे अगर परिमाप पूछे, अगर पेरीमीटर पूछे ना, तो सारी भुजाओं को जोड़ दो, फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, आप सारी भुजाओं को जोड़ दीजिए, वही पेरीमीटर होगा। तो यहां अगर मैं इस त्रिभुज का आपसे पेरीमीटर पूछने जाऊं तो आप कहेंगे कि सर तीनों भुजाओं को जोड़ दो, A plus B plus C, ये हो जाएगा इसका पेरीमीटर। तो त्रिभुज का पेरीमीटर अगर आपसे पूछे तो बच्चे त्रिभुज का जो पेरीमीटर होगा वो क्या होगा? त्रिभुज का पेरीमीटर होगा तीनों भुजाओं का योग ही आपका त्रिभुज का पेरीमीटर हो जाएगा। बात क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है आपको। तो ये त्रिभुज के बारे में थोड़ी सी जानकारी है। अब त्रिभुज कितने प्रकार के हो सकते हैं, कैसे कैसे त्रिभुज हो सकते हैं, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊं। बच्चा कॉपी पेस्ट नहीं करेगा किसी भी बच्चे का। रजनीश अगर पढ़ाई के अलावा दो से तीन बार, दो बार से ज्यादा कॉपी पेस्ट दिख जाए ना, उसको ब्लॉक कर देना, ठीक है। तो बच्चे आप कॉपी पेस्ट मत करना, मैं वार्निंग दे दी मैंने आपको, और ये अप्लाई करना तीस सेकंड के बाद, क्योंकि पहले कमेंट किए होंगे बच्चे ने, ठीक है। तो यहां पर भाई वॉइस लो है अभी ज्यादा, और क्या बोलूं, थोड़ा सा एडजस्ट कर लो यार, मैं अब क्लास के बाद टीम से इसके बारे में कॉन्टेक्ट करता हूं, ठीक है। थोड़ा सा एडजस्ट कर लो आप, वो वॉइस की दिक्कत इतनी भी नहीं है जितनी आप यहाँ पर लिख रहे हो कि voice low, voice low, voice low, voice low. रात को जब ऐसे एक तकिया ऊपर रखा होता है, ऊपर से एक रजाई रखी होती है, और उसके बाद भी ऐसे बोलते, वो आवाज तो तुमको बहुत आराम से सुन जाती है। यहां पर मैं चिल्ला के बोल रहा हूं, ये आवाज तुमको इतनी चिल्ला के भी कह रहे हो सर जी वॉइस स्लो है, उस वॉइस में तो तुम्हें आता है ऐसे ही बोलो बाबू, वो तुम्हें बिल्कुल क्लियर सुनाई देती है, बिल्कुल क्लियर। आपके बराबर में, बराबर वाली चारपाई पे पापा सो रहे हैं, पापा को आवाज नहीं जाएगी तुम्हारी, लेकिन आगे पहुंच जाएगी। उस, उस वॉइस में दिक्कत नहीं है तुमको, उसको तो नहीं बोलते वॉइस स्लो है तुम्हारी। यहां मेरी हल्की सी स्लो हो गई, वो वॉइस स्लो गुरुजी तुम्हारी, पढ़ लो चुपचाप, आधे घंटा हो गया वॉइस स्लो, वॉइस स्लो, अरे पढ़ लो यार। यहां पर इतना बढ़िया टॉपिक पढ़ाने वाला हूं तुम्हें मैं। यहां पर देखो टॉपिक क्या है हमारा, समबाहु त्रिभुज, समबाहु, समबाहु त्रिभुज। भाई राइटिंग मेरी ऐसी है थोड़ी अजीब गरीब, तो देख लेना। इसको इंग्लिश में बोलते हैं equilateral triangle, equilateral triangle. Equilateral triangle क्या होता है इसके बारे में अगर मैं थोड़ा सा आपको बताऊं बच्चे, एक ऐसा त्रिभुज, लिखते रहना, एक ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं। क्या होता है? जिसकी तीनों भुजाएं, जिसकी तीनों भुजाएं, जिसकी तीनों भुजाएं क्या होती हैं? बराबर होती हैं। जिसकी तीनों भुजाएं क्या होती हैं बच्चे? जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं, थ्री साइड्स आर इक्वल, तीनों भुजाएं बराबर होती हैं, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं समबाहु त्रिभुज बोला जाता है। अगर मैं इसको यहां पर बना के दिखाऊं तो यहां पर कुछ इस तरीके का आपका समबाहु त्रिभुज बनेगा। ये साइड भी ए, ये साइड भी ए और ये साइड भी ए।
ठीक है, अब इसके कुछ फॉर्मूलेज लिख लेते हैं, इसके कुछ फॉर्मूलेज लिख लेते हैं। तो लिखिए फॉर्मूले क्या होते हैं। फॉर्मूला नंबर वन होता है इसका पेरीमीटर, परिमाप बता दो इसका क्या है, इंग्लिश वाले पेरीमीटर लिखेंगे। दूसरे नंबर पे आता है इसका क्षेत्रफल, एरिया। तीसरे नंबर पे आता है इसका ऊंचाई, ऊंचाई, ऊंचाई यानी कि ये लाइन यहां से मैंने ऐसे परपेंडिकुलर डाल दी, ठीक है, ऊंचाई क्या होगी। चौथे नंबर पे होगा इसका अंतः त्रिज्या, अंत, अंतः त्रिज्या जिसको इंग्लिश में बोलते हैं in radius, in radius, in radius यानी कि इन रेडियस भी आपको बताऊंगा मैं अभी, रुक जाओ। पांचवें नंबर पे आता है आपका परित्रिज्या, परित्रिज्या जिसको बोलते हैं सरकम रेडियस, ठीक है। ये चार पांच चीजें हैं, ये चार पांच चीजें, ये पॉइंट डालिए, फिर मैं आपको बताता हूं कि क्या होता है। देखना आप लिखेंगे इसके बारे में। भाई इसका जो परिमाप होता है, परिमाप के बारे में तो मैंने आपको बताया कि सारी भुजाओं को जोड़ दो। परिमाप के बारे में तो मैंने आपको बताया कि किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो परिमाप होता है सारी भुजाओं को जोड़ दो, कितना होगा। रजनी साइड करना थोड़ा सा इसको। हाँ, क्या होता है बच्चे, तीन ए, भाई तीनों भुजाओं को जोड़ दिया, ए ए और ए, इसका परिमाप हो जाएगा तीन ए। बात करें अगर मैं समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल की तो वो होता है रूट थ्री बाई फोर और ए स्क्वायर यानी कि भुजा का स्क्वायर। बात करें अगर ऊंचाई की तो ये होता है रूट थ्री बाई टू और ए गुणा ए कर देंगे। बात करें अंत त्रिज्या, अंत त्रिज्या क्या होती है? अंत त्रिज्या होती है, मैं आपको इसमें ही समझा देता हूं, इसमें ही समझा देता हूं। अंत त्रिज्या होती है, कोई हमारा समबाहु त्रिभुज है, इसके अंदर अगर मैं कोई सर्कल बना दूं, इसके अंदर अगर मैंने कोई वृत्त बना दिया तो सेंटर से लेकर यहां पॉइंट तक का जो रेडियस होता है, जो हमारी त्रिज्या होती है, ये होती है आपकी अंतः त्रिज्या। तो अंतः त्रिज्या होती है A by two root three. अंतः त्रिज्या क्या होती है? A by two root three. A upon, बहुत सारे कुछ फॉर्मूलेज हैं बच्चे टू डी में जो आपको रटने हैं, या फिर ऐसा करो नोट्स बनाओ, फिर उसके बाद एक ए फोर सीट पर लिख के अपने स्टडी टेबल पर चिपका देना, चार पांच बार रिपीट करोगे और रिवाइज करोगे, चीजें रट जाएंगी आपको, है ना। और ये रटना है फॉर्मूला। तो परित्रिज्या होती है बच्चे, परित्रिज्या भी आपको समझा देता हूं। ये बाहर बाहर कोई सर्कल बना, ये बाहर बाहर कोई हमारा सर्कल बना और यहां से लेकर सर्कल तक का जो पार्ट होता है ये कैपिटल आर, ये आपकी परित्रिज्या होती है, सरकम रेडियस होती है, और ये होती है ए बाई रूट थ्री। क्या होती है? ए बाई रूट थ्री आपकी परित्रिज्या होती है, आपकी सरकम रेडियस होती है।
हाँ जी, ऐप में मैं भी पढ़ा रहा हूं, बिल्कुल सही बात है। अब इसमें और कुछ रिजल्ट हैं जो आपको डायरेक्ट याद रखने हैं। और कुछ रिजल्ट क्या है बच्चे, डायरेक्ट आपसे पूछ लेगा कि आपकी इसकी सरकम रेडियस, क्या पूछेगा कि इसकी सरकम रेडियस यानी कि परित्रिज्या और अंतःत्रिज्या का अनुपात बताओ, परित्रिज्या और अंतःत्रिज्या का अनुपात बताओ क्या होगा। तेरे क्वेश्चन पहले समझाओ, फिर दो क्वेश्चन की तरफ ध्यान ले जाओ। हैं ये क्या बोल रहे हो, कहां ध्यान ले जाऊं तुम्हारा? <laughs> तो यहां पर ए बाई रूट थ्री और ये क्या है ए बाई टू रूट थ्री, इनका अगर मैं आपसे अनुपात पूछने लगूं, अगर मैं इनका आपसे अनुपात पूछने लगूं तो क्या आप इसका अनुपात बताओगे? ए से तो ए गया, रूट तीन से रूट तीन गया, दो इधर आएगा और एक इधर आएगा। तो बच्चे अंतःत्रिज्या सॉरी परित्रिज्या और अंतःत्रिज्या का जो अनुपात है वो कितना आ गया, दो अनुपात एक। कितना होगा, टू इस टू वन। ये तो रेडियस का स्क्वायर है। अगर आपसे पूछने लगे कि अंतःत्रिज्या के सॉरी अंतः वृत्त का क्षेत्रफल और परिवृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात, आपसे पूछेगा परिवृत्त का क्षेत्रफल और अंतःवृत्त का क्षेत्रफल, अंतःवृत्त का क्षेत्रफल, इनका अनुपात आपसे पूछने लगे तो क्या होगा भाई, आप इनका स्क्वायर कर दो, त्रिज्या का स्क्वायर कर दो, जस्ट आपने कुछ नहीं करना, दो का वर्ग होता है चार, एक का वर्ग होता है एक। ये है, ये कहानी है किसके बारे में, समबाहु त्रिभुज के बारे में। इसको मैं थोड़ा सा छोटा करके यहां पर कर देता हूं ताकि आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सको। मैं हट जाता हूं, आप चाहो तो बच्चे इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया स्क्रीनशॉट। इसके सवालों को कराएं अब। समबाहु त्रिभुज के ऊपर जितने भी सवाल हैं वो सारे के सारे मैं आपको भी करा देता हूं, उसके बाद फिर नेक्स्ट वाले ट्रायंगल पर चलेंगे और उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें पढ़नी है। परिमाप क्या होता है, सारी भुजाओं को जोड़ देंगे, तीन ए होता है, इसका क्षेत्रफल होता है root three by four A square, इसकी ऊंचाई होती है रूट थ्री बाई ए, इसका अंतः त्रिज्या होती है A by two root three, इसकी परित्रिज्या होती है आपकी ए बाई रूट थ्री, और इसके परित्रिज्या और अंतःत्रिज्या का अनुपात होता है दो अनुपात एक। अब परित्रिज्या का क्षेत्रफल और अंतःत्रिज्या का क्षेत्रफल होता है चार अनुपात एक। जस्ट इतनी सी चीजें आपने ध्यान में रखनी है, ओके। और याद रखना है कि कोई भी इक्विलेटरल अगर ट्रायंगल है उसकी तीनों की तीनों भुजाएं क्या होती हैं, तीनों की तीनों भुजाएं बराबर होती हैं। ऑलमोस्ट यहीं पर सारा का सारा आपको याद भी हो गया होगा, ठीक है। तो सवाल एक बार मैं देख लेता हूं, देखना एक बार इसको क्या बोलेंगे आप। ये तो मैंने लिखवाया है भाई, ये तो मैंने लिखवाया है क्या कि एक समबाहु त्रिभुज में अंतःत्रिज्या और परित्रिज्या में क्या संबंध होता है। अरे अभी तो लिखवाया अंत, देखो ये सवाल आया हुआ है प्रीवियस ईयर और मैंने लिखवाया अंत, अंत उसने पहले अंतःत्रिज्या को रखा है और फिर परित्रिज्या को।
भाई उसने पूछा है कि एक समबाहु त्रिभुज में अंतःत्रिज्या और परित्रिज्या में क्या अंतर होता है। आप कहेंगे सर अंतःत्रिज्या और परित्रिज्या में जो अंतर होता है वो एक बटे दो का रेशियो होता है, एक बटे दो का ही तो होता है भाई। परित्रिज्या दो तो अंतःत्रिज्या एक, तो यहाँ से अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आर बराबर क्या आ गया, टू are आ गया, कहीं ऑप्शन में है। यहाँ से आर बराबर क्या कह सकते हो, आर बाई टू भी बोल सकते हो। तो ऑप्शन नंबर बी आपका साफ दिखा आपको, है ना। लेकिन अगर आप फॉर्मूलेज ना पढ़ते तो ये आपको समझ में ही नहीं आता, क्या तो अंतःत्रिज्या, क्या तो इन रेडियस होता है, क्या हमारा सरकम रेडियस होता है, कोई आपको क्लियर ही नहीं होता, है ना। हाँ ऐप में शुरू से चलेगा बच्चे, बिल्कुल शुरू से चलेगा। ये सवाल बताना जल्दी से, एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा दो रूट तीन सेंटीमीटर है। किसी समबाहु त्रिभुज, कोई इक्विलेटरल ट्रायंगल है, उसकी प्रत्येक भुजा दो रूट तीन सेंटीमीटर है, तो उसकी परित्रिज्या क्या होगी, उसका सरकम रेडियस क्या होगा। अब ये भी मैंने आपको फॉर्मूले में लिखवाया है, किसी भी समबाहु त्रिभुज का जो परित्रिज्या सरकम रेडियस होता है बच्चे, वो ए बाई रूट थ्री होता है। क्या होता है, ए बाई रूट थ्री होता है परित्रिज्या। अब ए का मान रख दो, भुजा तो ए है, तो दो रूट तीन बटे रूट तीन, रूट तीन से रूट तीन उड़ा, आपका आंसर आ जाएगा दो, ये आ गया। ये तो इस सवाल का आंसर है। चलो इस सवाल की ना, इ, इ, इस सवाल की चीर फाड़ करते हैं। आप मुझे बता दो इसका अंतःत्रिज्या क्या होगी, जल्दी से बता दो इसकी अंतःत्रिज्या क्या होगी। इस सवाल की चीर फाड़ करते हैं, मजा आ जाएगा। सारे के सारे फॉर्मूले अप्लाई करते हैं इस पे, सारे के सारे फॉर्मूले। मुझे जल्दी से बता दो, अगर मैं, ये तो सवाल का आंसर दो है, बिल्कुल ठीक है। अब इसकी चीर फाड़ कर रहे हैं, चीर फाड़ कर रहे हैं, तो मुझे बताओ जल्दी से इसकी अंतःत्रिज्या क्या होगी, इसकी हमारी इन रेडियस क्या होगा। तो आपका आंसर क्या होगा, आप कहेंगे सर इन रेडियस होता है ए बाई टू रूट थ्री, तो ए का मान है सर टू रूट थ्री और बटे टू रूट थ्री गया, इन रेडियस आ गया वन। बहुत बढ़िया। अब मेरा आपसे सवाल है कि इस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बता दो जल्दी से बच्चे, इस समबाहु त्रिभुज का एरिया कितना होगा, मुझे आपकी तरफ से आंसर मिलना चाहिए। फॉर्मूला याद है, नहीं तो पेज पलट के देख लो। किसी भी समबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है, किसी भी समबाहु त्रिभुज का जो एरिया होता है वो होता है रूट थ्री बाई फोर। क्या होता है, रूट थ्री बाई फोर और भुजा का स्क्वायर। भाई रूट थ्री बाई फोर, भुजा कितनी है टू रूट थ्री और उसका स्क्वायर कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई फोर और दो का स्क्वायर होता है चार और रूट तीन। बच्चे किसी भी रूट का स्क्वायर, ये मैंने सिखाया है आपको जब मैंने आपको सर्ड इंडिसेस पढ़ाया था, किसी भी रूट का स्क्वायर करते हो तो संख्या वही बाहर निकल के आती है। तो यहां पर दो दूनी चार और रूट तीन का स्क्वायर करोगे तो तीन ही आएगा, तो कितना आ जाएगा दो दूनी चार तिया बारह, तो चार तिया बारह, तो भैया आ गया तीन रूट तीन।
कितना आ गया? तीन रूट तीन। तो अब आप मुझे बता दो कि इस त्रिभुज के परिवृत्त और अंतःवृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात, वो जल्दी से बता दो। मैंने कहा परिवृत्त और अंतःवृत्त के क्षेत्रफल का रेशियो क्या होगा, यहीं पे बता दो। वो कभी चेंज नहीं होगा। वो जो एक बार लिखवा दिया ना मैंने आपको, किसी भी समबाहु त्रिभुज के परिवृत्त और अंतःवृत्त का क्षेत्रफल हमेशा और हमेशा क्या होगा? चार अनुपात एक। क्या होगा? Four is to one. Area, क्षेत्रफल का एरिया पूछ रहा हूं, क्षेत्रफल का एरिया हमेशा और हमेशा चार अनुपात ही होगा। अगर मैं इसी में पूछने लगूं कि भाई इसके परिवृत्त और अंत सॉरी परित्रिज्या और अंतःत्रिज्या का अनुपात बता दो इसी त्रिभुज के, हमें मतलब नहीं है क्या साइड दी हुई है, भूल जाओ, ये दो रेशियो कभी चेंज नहीं होंगे। किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल में, किसी भी समबाहु त्रिभुज में ये दोनों रेशियो कभी चेंज नहीं होंगे, उसकी भुजा कोई भी आपको दी हो। तो यहां पर अगर आपसे कहे परि परित्रिज्या और अंतःत्रिज्या का रेशियो बच्चे हमेशा दो एक होगा, बिना सोचे समझे लिख दो, बिना सोचे समझे, ये दोनों रेशियो सेम रहेंगे। ओके, तो ये सारी चीर फाड़ कर दी। ऊंचाई और बता दो, वही बच रहा है, ऊंचाई कहां पर लिखे, यहां पर लिख दें जल्दी से, इसकी ऊंचाई और बता दो क्या होगी। इस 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 समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई बता दो। देखो एक सवाल में पांच सवाल करा दिए मैंने आपको, इसी सवाल में पांच से छह सवाल करा दिए मैंने आपको, तो ऐसे ही मजा आएगा भाई, ऐसे ही पढ़ना चाहिए mensuration, तभी तो फॉर्मूलेज याद होंगे हमारे। हमने एक सवाल पढ़ा, आंसर निकाला, उससे क्या मतलब हुआ? उससे मतलब हुआ कि हम सवाल के लिए चीजें पढ़ रहे हैं, आंसर के लिए हम तो सीखने के लिए पढ़ रहे हैं, आंसर तो हमें एग्जाम में निकालना है ढंग से जाके। यहां पर अगर हम अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमें सीख रहे हैं यहां पर। तो हाइट ऊंचाई होती है बच्चे क्या, रूट तीन बटे दो ए, तो रूट तीन बटे दो और ए कितना है, ए तो भैया दो रूट तीन है, दो से दो गया, रूट तीन गुणा रूट तीन होता है तीन, यानी कि जो इसकी ऊंचाई है वो आ जाएगी कितनी, तीन। चीजें खत्म हुई, सारे के सारे फॉर्मूले अप्लाई कर दिए हमने इसी सवाल में, बिल्कुल कर दिए सर। देखना इस सवाल को, अब इसमें किसी भी बच्चे को टाइम नहीं लगना चाहिए भाई, किसी भी बच्चे को टाइम नहीं लगना चाहिए। अभी चिल्ला चिल्ला कर बोला है कि भुजा दुनिया की कोई भी हो, अंतः अंतःत्रिज्या और परित्रिज्या का जो रेशियो है वो कभी चेंज नहीं होगा। अंतःवृत्त का क्षेत्रफल और परिवृत्त का क्षेत्रफल का जो अनुपात है वो कभी चेंज नहीं होगा। भुजा की तरफ तो ध्यान ही मत दो। सवाल को देखो, उसने पूछा क्या, एक समबाहु त्रिभुज जिसकी प्रत्येक भुजा 12 सेंटीमीटर है, इसके अंतःवृत्त, पहले अंतःवृत्त को रखना है और परिवृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात, यार ये तो हमने पढ़ा है, ये तो पढ़ा है, अंतर्वृत्त का छोटा होता है, अंतर्वृत्त छोटा होता है, परिवृत्त बड़ा होता है, है ना। कभी कंफ्यूजन हो एक और चार में अंतर्वृत्त कौन सा होगा, सोच लो अंतर्वृत्त अंदर बना होता है, वो छोटा होता है तो उसका क्षेत्रफल कम होगा, और जो बाहर बना होगा उसका क्षेत्रफल बड़ा होगा। तो अनुपात कितना आएगा, एक अनुपात चार। उसने पहले अंतर्वृत्त रखा है और फिर परिवृत्त, तो आपका आंसर कितना होगा, ऑप्शन नंबर सी। सर यहां पर बारह का क्या काम, कुछ भी काम नहीं है बारह का। रेशियो अगर पूछ लेना कुछ भी काम नहीं है, आप सीधा अपना आंसर लगाओगे। एक बार थम्स अप करके बताओ ये चीज बिल्कुल क्लियर हो गई तो आपको कि सर कभी भी भुजा कुछ भी दी हो, अगर वो अंतःवृत्त और परिवृत्त के त्रिज्या का अनुपात पूछे हम कर देंगे, क्षेत्रफल का अनुपात पूछे हम कर देंगे, ठीक है। तो एक सिस्टमेटिक तरीके से आज मैं आपको mensuration पढ़ाऊंगा और आपको लगेगा ही नहीं कि सर mensuration भी हार्ड होता है। बस जो बता रहा हूं वो पढ़ते जाओ, अपने दिमाग से निकाल दो कि mensuration हार्ड है। जो पढ़ा रहा हूं वो चीजें मैं कह रहा हूं, मैं रटवा दूंगा mensuration आपको रटवा दूंगा। इस सवाल का मुझे एरिया और बता दो, क्षेत्रफल जल्दी से बचे, क्षेत्रफल क्या होगा इस सवाल में, इस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? इस यहां पर इक्विलेटरल ट्रायंगल का अगर मैं एरिया आपसे पूछूं तो आपका आंसर क्या आएगा? आप कहेंगे सर एरिया का फॉर्मूला होता है root three by four A square, तो कितना आ जाएगा रूट थ्री बाई फोर और ए कितना है बारह का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा sir root three by four, बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चवालीस, चार से जाएगा चार तिया बारह, चार छिंग चौबीस, आंसर आ गया छत्तीस रूट तीन, ये इसका क्षेत्रफल है छत्तीस रूट तीन। भाई इसकी ऊंचाई और बता दो जल्दी से क्या होगी बच्चे, इसकी ऊंचाई और बता दो हाइट क्या होगी इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में इस समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई क्या होगी, क्या आप मुझे बता सकते हो जल्दी से? क्या आप मुझे बता सकते हो कि यहां पर इस समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई क्या होगी? तो आप कहेंगे सर ऊंचाई का फॉर्मूला होता है root three by four, root three by two into A, ये होता है। तो रूट थ्री बाई टू और ए कितना है बारह, तो दो छिक्के बारह, छह रूट तीन, कितना आ गया छह रूट तीन, बात खत्म है, ठीक है। यहीं पर रेशियो पूछने लगूं, सर रेशियो ना पूछो, अब रेशियो तो वही रहेंगे, त्रिज्या का रेशियो पूछोगे तो वही रहेगा एक और दो का अंत है और परित्रिज्या का। आप क्षेत्रफल का पूछोगे तो अंतःवृत्त की त्रिज्या और परिवृत्त की त्रिज्या का क्षेत्रफल एक चार रहेगा। ये सवाल ना पूछो सर, कुछ भी पूछ लो। चलो पूछता हूं, इसका परिमाप बता दो जल्दी से क्या होगा, इसका परिमाप बता दो भाई जल्दी से क्या होगा, परिमाप बता सकते हो? इसका परिमाप क्या होगा, इसका पेरीमीटर क्या होगा? पेरीमीटर सर, पेरीमीटर के लिए तो आपने बोला है कि किसी भी आकृति का पेरीमीटर बोले ना तो सारी भुजाओं को जोड़ दो। किसी भी आकृति का अगर परिमाप आपसे कहे तो सारी की सारी भुजा जोड़ दो। अगर एक भुजा बारह है तो दूसरी भी बारह होगी और तीसरी भी बारह होगी। सर पेरीमीटर तो छत्तीस हो जाएगा।
हो गई चीरफाड़। चलिए अगले सवाल पर। ओके चलिए बताएंगे जल्दी से यहां पर सवाल का आंसर क्या होगा। चलो, एक समबाहु त्रिभुज के अंतःवृत्त का क्षेत्रफल चार सौ बासठ है, सेंटीमीटर वर्ग है, वर्ग सेंटीमीटर, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? देखो यहां से आपको भुजा निकालनी पड़ेगी बच्चे, यहां से आपको भुजा निकालनी पड़ेगी, फिर आप उस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल पाओगे। जैसे आप जानते हो उसने दिया है समबाहु त्रिभुज यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल, जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं, जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होती हैं, और उसका क्षेत्रफल क्या होता है भाई, उसकी त्रिज्या क्या होती है, अंतःवृत्त की त्रिज्या क्या होती है आप जानते हैं sir, A by two root three. तो क्षेत्रफल क्या होगा, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर। किसी भी वृत्त का सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई और A by two root three त्रिज्या स्क्वायर कितना है चार सौ बासठ के बराबर। भाई किसी भी वृत्त का क्षेत्रफल, उसने अंतःवृत्त का क्षेत्रफल वो होता है पाई गुणा त्रिज्या का स्क्वायर। तो किसी भी अंतःवृत्त की त्रिज्या होती है, जो भी समबाहु त्रिभुज के अंतःवृत्त की त्रिज्या होती है A by two root three. तो एरिया कितना होगा, pi into A by two root three का स्क्वायर। पाई का मान होता है बाईस बटे सात और एक ए स्क्वायर बटे टू रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे, दो दूनी चार तिया बारह बराबर चार सौ बासठ। ठीक है, बाईस से कटेगा, बाईस दूनी चवालीस, बाईस एकम बाईस, तो ए स्क्वायर कितना आ जाएगा, सात उधर जाएगा, इक्कीस गुणा सात गुणा बारह। अब गुणा मत करना इसको, गुणा मत करना, देखना यहां पर मैं इसको लिखूंगा, यहां पर ए बराबर क्या हो गया, अंडर रूट ऑफ इक्कीस को लिख दो सात गुणा तीन और सात पहले से ही है और बारह ये रहा। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, सात गुणा सात उनचास और बारह तिया छत्तीस। देखो मैंने क्या किया, मैंने इन्हीं नंबर्स को उलट पलट करके पूर्ण वर्ग बना लिया, गुणा करने से बच गया। आप ऐसा भी कर सकते हो, इनको गुणा कर लो और फिर इसका वर्गमूल निकाल लो, बात वही है। मैंने क्या किया, मैंने 21 को लिख दिया सात गुणा तीन, सात को ऐसे ही रहने दिया और बारह को ऐसे, सात के साथ गुणा किया उनचास और बारह तिया छत्तीस। अब ए का मान कितना होगा, उनचास का सात बाहर आएगा और छत्तीस का छह, यानी कि बयालीस मिल गई मुझे भुजा। क्या मिल गई बच्चे, मुझे उस त्रिभुज की जो भुजा है वो बयालीस मिल गई। अब भुजा मिल गई अगर बयालीस, तो भाई त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा root three by four A square, सभी जानते हैं क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई फोर और बयालीस गुणा बयालीस।
दो से कटेगा दो दूनी चार, इक्कीस बार, दो से कटेगा इक्कीस बार, इक्कीस गुणा इक्कीस होता है चार सौ इकतालीस रूट तीन। क्या हो जाएगा भाई आंसर? चार सौ इकतालीस रूट तीन, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब। पहले तो मैंने किया कि अंतःवृत्त से उसकी भुजा निकाली, उसकी भुजा निकालकर इस क्षेत्रफल में रख दिया मैंने root three by four A square में, है ना, मेरा आंसर आ गया। बहुत अच्छे। चलो एक और बढ़िया सा सवाल कराता हूं, करना इस सवाल का आंसर जल्दी से क्या होगा। समबाहु त्रिभुज खत्म, फिर अगले त्रिभुज पे चलेंगे। करो इस सवाल का आंसर जल्दी से क्या होगा। देखना, उसने कहा एक समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा का जो माप है ना वो चार रूट तीन है, ईच साइड जो है वो फोर रूट थ्री है, तो इसका शीर्ष लंब क्या होगा? एल्टीट्यूड, हाइट पूछ रहा है भाई, हाइट का फॉर्मूला पता है आपको? नहीं पता। एल्टीट्यूड होता है root three by two A, नहीं जानते क्या? लिखवाया तो था, इसके सवाल भी कराए कई बार। तो root three by two A कितना है? फोर रूट थ्री, तो दो दूनी चार, तो दो गुणा रूट तीन गुणा रूट तीन, तीन होता है, और दो तिया कितना? छह। आपका आंसर ऑप्शन नंबर डी आ गया, बिल्कुल आ गया ना। अब इस सवाल में अगर आपसे पूछने लगे कि उसका क्षेत्रफल बता दो, आप निकाल दोगे क्षेत्रफल, एरिया का फॉर्मूला होता है root three by four A square. आपसे पूछने लगे कि इसकी अंतःत्रिज्या इन रेडियस बता दो, तो इन रेडियस का फॉर्मूला हो जाएगा A by two root three. आपसे पूछने लगे इसकी परित्रिज्या, इसका सरकम रेडियस बता दो क्या होगा, उसका फॉर्मूला होता है A by root three. A का मान ये रखते चले जाओ, आपका आंसर आता चला जाएगा। बस क्या है, सारा खेल है फॉर्मूले का। क्या होगा? फॉर्मूले का होगा आपका सारा खेल, वो आना आपको बहुत जरूरी है। चलो एक बेसिक ट्रायंगल पे करा देता हूं बच्चे। बेसिक ट्रायंगल का आपका क्वेश्चन आ गया, समबाहु का नहीं है, बेसिक ट्रायंगल जो मैंने शुरू में आपको बताया था, बेसिक ट्रायंगल का क्वेश्चन है। एक त्रिभुज की भुजाओं का जो अनुपात है वो एक बटे चार, एक बटे छह और एक बटे नौ है। उसने पूछा इनका परिमाप, त्रिभुज का जो परिमाप है वो 171 सेंटीमीटर है, तो सबसे लंबी भुजा की लंबाई क्या होगी? कर दो यार, सवाल में क्या है, कुछ भी नहीं है। आपको दिया हुआ है भुजाओं का जो रेशियो है ना वो है एक बटे चार, एक बटे छह और एक बटे नौ। ये इसकी साइड दी हुई है बच्चे, इसकी साइड के बारे में बोला हुआ है कि जो त्रिभुज की भुजा है वो किस रेशियो में है, एक बटे चार, एक बटे छह और एक बटे नौ। अगर मैं इस अनुपात को सिंपल बनाने जाऊं, मैं इस रेशियो को ना सिंपल बनाने जाता हूं तो मैं कैसे लिखूंगा, मैं एक काम करूंगा, मैं छह नौ और चार का एलसीएम लूंगा छत्तीस, और छत्तीस की गुणा यहां भी करूंगा।
यहां भी और यहां भी। कितना होगा? चार नाम छत्तीस, छह छह छत्तीस और नौ चौके छत्तीस। भाई जो रेशियो बनेगा वो बनेगा नौ छह और चार का। ये जो नौ छह चार का रेशियो है ना, ये त्रिभुज की भुजाओं का रेशियो बन गया। अब उसने दिया हुआ है परिमाप, पेरीमीटर। आप जानते हैं क्या मैं इसको नौ आर, छह आर और चार आर कह सकता हूं? अब आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि किसी भी त्रिभुज का जो परिमाप होगा वो सारी भुजाओं का योग होगा। क्या होगा बच्चे? वो सारी भुजाओं का योग होगा। नौ और छह पंद्रह, पंद्रह और चार उन्नीस आर किसके बराबर है? 171 सेंटीमीटर के। तो आर का मान कितना आ गया? 171 बटे उन्नीस, यानी कि आर का मान आ गया 9। अब अगर आर का मान 9 है तो उसने कहा सबसे लंबी भुजा बताओ क्या होगी। सबसे जो लंबी भुजा है ना, आप देख लो वो तो 9 आर है। तो बच्चे 9 आर का मान कितना होगा? 9 गुणा 9 यानी के 81 सेंटीमीटर। बच्चे आपका आंसर कितना हो जाएगा? सर 81 सेंटीमीटर बिल्कुल सही जवाब होगा। सभी का आंसर बिल्कुल सही है। चलिए इस बेसिक ट्रायंगल पे एक सवाल और करा देता हूं, ये देखना, ये सवाल करो। चलिए देखेंगे इस सवाल को जल्दी से, इसका आंसर बता दो आप मुझे क्या होगा। सभी लोगों से मुझे इसका आंसर चाहिए। बताया था शुरू में, कोई भी त्रिभुज है उसका क्षेत्रफल होता है एक बटे दो गुणा ऊंचाई गुणा आधार, half into base into height. वहीं से बात बनेगी, सेम वहीं से बात बनेगी, जल्दी से बता दो। दो त्रिभुज के क्षेत्रफल का जो अनुपात है, दो त्रिभुज के क्षेत्रफल का रेशियो है वो चार अनुपात तीन है। तो कोई यहाँ क्षेत्रफल का रेशियो दे दिया, ऊंचाई का रेशियो दे दिया है। भाई ऊंचाई का रेशियो कितना है, हाइट का रेशियो कितना है, तीन चार का। आपसे आधार का रेशियो पूछा है, आधार का रेशियो नहीं पता हमें, ए और बी मान लेते हैं, वही तो बताना है हमें। और क्षेत्रफल का रेशियो दिया हुआ है ऊपर, सबसे पहले तो वही दिया हुआ है, क्षेत्रफल का रेशियो चार तीन का है। तो क्या मैं एक काम कर सकता हूं, इन दोनों की अगर मैं गुणा कर दूं तो क्या मुझे चार तीन का रेशियो नहीं मिलेगा? भाई आधार और ऊंचाई की अगर आप गुणा करते हो तो क्या क्षेत्रफल का रेशियो नहीं मिलता आपको? हाँ सर मिलता है, एक बटे दो वो तो कट जाएगा रेशियो में। भाई हालांकि किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, यही होता है ना, एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई। अब अगर आप रेशियो में बात कर रहे हो तो भाई एक बटे दो तो कट जाना है, जो भी बचेगा वो आधार और ऊंचाई की बात बनेगी। तो अगर आप गुणा करते हो तीन ए बटे गुणा करते हो चार बी, तो ये किसके बराबर होना चाहिए बच्चे, चार बटे तीन के बराबर होना चाहिए कि नहीं? हाँ जी सर होना चाहिए। अब ये चार तो उधर चला जाएगा, तीन इधर आ जाएगा, तो ए बटे बी किसके बराबर हो गया, चार चौके सोलह और तीन तिया नौ। तो यहां पर उसकी आधार का रेशियो कितना आ गया, सोलह और नौ। क्या रेशियो आ गया, आधार का रेशियो आ गया सोलह और नौ। बिल्कुल सही जवाब होगा, बिल्कुल सही जवाब, सभी का आंसर सही है। चलो ये तो हो गई समबाहु त्रिभुज की बात। भाई समबाहु त्रिभुज यहां से इसका केस खत्म हुआ। बात आते हैं अब किस पे, विषमबाहु त्रिभुज के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। विषमबाहु त्रिभुज के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। हालांकि सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है ना आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो ये है जो हम पढ़ चुके हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल। लेकिन इनके और फिर उसके बाद में ये है समकोण त्रिभुज। ये दो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट समबाहु त्रिभुज और समकोण त्रिभुज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना। सबसे ज्यादा अगर एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं तो इन दोनों के ऊपर सवाल बनते हैं, समकोण और समबाहु। इसके इनके बारे में एक एक दो दो फॉर्मूले देकर एक एक दो दो सवाल मैं आपको कराऊंगा ताकि मोटा मोटा आपके दिमाग में रहे, ठीक है। पढ़ते हैं, सेकंड है विषमबाहु। विषमबाहु के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। चलो टॉपिक डालेंगे विषमबाहु। विषमबाहु यानी कि स्केलीन, स्केलीन ट्रायंगल। सर विषमबाहु क्या होता है? भाई समबाहु क्या होता था? समबाहु जब मैंने आपको पढ़ाया तो समबाहु का मतलब होता था जिसकी तीनों भुजाएं बराबर हो, वो समबाहु इक्विलेटरल होगा। तो विषमबाहु होगा जिसकी तीनों भुजाएं अलग अलग हो, जिसकी तीनों साइड्स क्या हो, ये ए हो, ये बी हो, ये सी हो, तीनों साइड्स बच्चे इसकी अलग अलग हो, वो विषमबाहु। सम यानी कि एक जैसा, तीनों साइड एक जैसी, विषम यानी कि डिफरेंट, यानी कि तीनों साइड डिफरेंट हो, तीनों साइड डिफरेंट हो। तो यहां पर आपका विषमबाहु त्रिभुज, इसके बारे में दो तीन चीज। अगर परिमाप पूछेगा तो परिमाप क्या होता है बच्चे जल्दी से मुझे बता दो, क्या आप इसका परिमाप, क्या इसका पेरीमीटर बता पाओगे आप मुझे? सर पेरीमीटर के लिए तो आपने स्पेशल बोला हुआ है कि किसी भी आकृति का पेरीमीटर पूछे ना तो तीनों भुजाओं को जोड़ दो, तीनों भुजाओं को जोड़ दो तो यहां पर आएगा A plus B plus C, कितना आ जाएगा? पेरीमीटर को P भी बोला जाता है, ठीक है, शॉर्ट में P बोल देते हैं। बच्चे अगर मैं आपसे कहूं अर्ध परिमाप क्या होगा, सर ये कहां से वर्ड आ गया अर्ध परिमाप, इसमें आता है।
अर्ध परिमाप यानी कि आधा परिमाप, सेमी पेरीमीटर। अर्ध परिमाप मतलब आधा परिमाप, सेमी पेरीमीटर होता है। क्या होता है? सेमी पेरीमीटर होता है। तो भैया अर्ध परिमाप होगा A plus B plus C, परिमाप का आधा, ये अर्ध परिमाप होगा। अब अगर मैं पूछूं किसी भी स्केलिन विषमबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, एरिया क्या होगा, किसी भी विषमबाहु त्रिभुज का एरिया, हीरोज फॉर्मूला आप बोलते हैं इसको, इस फॉर्मूले को हीरोज, एच ई आर ओ, ऐसे नहीं एक्टरों का फॉर्मूला नहीं, नाम हीरोज फॉर्मूला है। क्या कोई मुझे बता सकता है आप में से कि किसी भी विषमबाहु त्रिभुज स्केलिन ट्रायंगल का क्षेत्रफल क्या होगा? जल्दी से आपको, आप में से कोई भी मुझे बता दे, कोई भी आप में से मुझे बता दे कि किसी भी विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, जल्दी से। चलो मैं बता देता हूं। फॉर्मूला होता है under root of S, S minus A, S यानी कि सेमी पेरीमीटर, और ए बी सी उसकी भुजा, और एस माइनस बी और एस माइनस सी, ये होता है इसका क्षेत्रफल। किसी भी विषमबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा। और एक बात आपको स्पेशल बता दूं, ये हर त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला है। ये क्या कह रहे हो सर? हाँ, सबसे पहले तो विषमबाहु त्रिभुज का ही निर्माण हुआ था। सबसे पहले अगर त्रिभुज बने थे ना, तो सबसे पहले विषमबाहु त्रिभुज बना, अलग अलग भुजाओं वाला। फिर उसकी तीनों भुजाएं बराबर कर दी तो समबाहु बन गया। एंगल बदला, 90 डिग्री का एंगल कर दिया तो समकोण बन गया। दो भुजा बराबर कर दी तो आइसोसेलेस बन गया। सबसे पहले क्या बना? विषमबाहु। और ये क्षेत्रफल बच्चे हर त्रिभुज में लगेगा। आप चाहे इक्विलेटरल में लगा देना, चाहे आप इसे समकोण में लगा देना, चाहे इसे आप समद्विबाहु में लगा देना, ये फॉर्मूला हर किसी के लिए है। इसीलिए इसका नाम क्या है? Heroes formula. ये मत कहना सर इसीलिए क्या, नहीं, ये नाम है जिसने इसका आविष्कार किया था, Hero's formula, under root of S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। मेरे साथ बोलेंगे under root of S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, ये बोलेंगे और ये आपको रट जाएगा। सर एस क्या है? एस है अर्ध परिमाप, सेमी पेरीमीटर, यानी कि A plus B plus C by two, इतना याद रखेंगे। अब मैं आपको एक क्वेश्चन देता हूं, उसका आंसर आप मुझे बताएंगे। क्वेश्चन क्या है? किसी भी त्रिभुज की भुजाएं मैं दे देता हूं आपको। बच्चे तेरह है, ये चौदह है और ये पंद्रह है। आप मुझे बता दो इसका क्षेत्रफल कितना होगा जल्दी से। इस त्रिभुज का एरिया क्या होगा, आपका आंसर क्या मिलेगा? इस त्रिभुज का एरिया मैंने आपसे पूछा, किसी भी त्रिभुज की तीन भुजाएं हैं थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, और उसका क्षेत्रफल क्या होगा? आपने देखा सर तीनों भुजाएं तो अलग अलग हैं, तो सर इसमें तो हीरोज फॉर्मूला लगेगा क्योंकि ये स्केलिन ट्रायंगल है, विषमबाहु त्रिभुज है। हाँ भाई है, बताओ तो जल्दी से आंसर क्या होगा। यहां पर आप मुझे बता सकते हो कि इसका अर्ध परिमाप क्या होगा, सेमी पेरीमीटर। तो आप कहेंगे सर तेरह प्लस चौदह प्लस पंद्रह और बटे दो कितना होगा, पांच चार नौ और तीन बारह, बयालीस बटे दो, यानी कि अर्ध परिमाप आ जाएगा इक्कीस। अर्ध परिमाप कितना आ गया इक्कीस, बयालीस तो पेरीमीटर है, परिमाप है वो तो, मुझे मतलब है अर्ध परिमाप से। इसके बाद में आप डायरेक्ट एरिया निकाल देंगे, कितना होगा अंडर रूट ऑफ इक्कीस गुणा S minus A, S minus A यानी कि इक्कीस माइनस तेरह गुणा इक्कीस माइनस चौदह गुणा इक्कीस माइनस पंद्रह, ये आपने करना है और आपका आंसर आ जाएगा। S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा। आप कहेंगे सर यहां पर आएगा आपका इक्कीस गुणा इक्कीस में से तेरह गए कितना आएगा आठ, इक्कीस में से चौदह गए कितना आएगा छह और एक सात, और यह आएगा छह। अब यहां पर इनकी गुणा मत करने बैठ जाना आप, गुणा करके फिर इनका वर्गमूल निकालो। देखो क्या अंदर ही अंदर कुछ पूर्ण वर्ग बना सकते हो आप। भाई इक्कीस को लिख दो आप सात गुणा तीन, आठ को क्या लिख सकते हो चार गुणा दो, और सात को ऐसे ही रहने दो और छह को ऐसे रहने दो। तो सात और सात क्या हो गया, ये सात और ये सात उनचास बन गया गुणा, ये चार को ऐसे रहने दो, तीन दूनी छह और छह छिंग छत्तीस, छत्तीस को अलग बना दो। देखो सारी की सारी संख्या पूर्ण वर्ग बन गई अंदर। जब इतनी बड़ी आए ना तो अंदर पूर्ण वर्ग बना दो आप, आपका बात बन जाएगी। तो भैया उनचास का तो सात बाहर आ गया, चार का दो बाहर आ गया और छत्तीस का छह, आपका आंसर आ गया एट्टी फोर। यानी कि आपका जो एरिया है वो कितना आ गया एट्टी फोर आ गया। कितना आ गया एट्टी फोर। तो स्केलिन ट्रायंगल हालांकि आपके एग्जाम में आने के चांसेस नहीं है, स्केलिन ट्रायंगल नहीं बनता है, बन जाए तो आप ये फॉर्मूला लगाकर अपना आंसर बता सकते हो। ठीक है, चलो एक और ट्रायंगल आपको बता देता हूं मैं। दो ट्रायंगल खत्म हो गए भाई, विषमबाहु त्रिभुज खत्म। तीसरा बनता है समद्विबाहु आइसोसेलेस। आइसोसेलेस के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे ढंग से। आइसोसेलेस क्या होता है, आइसोसेलेस यानी कि समद्विबाहु क्या होता है। तो टॉपिक डालेंगे बच्चे तीसरा आइसोसेलेस ट्रायंगल।
Isosceles triangle. आज मैं कह रहा हूं ज्योमेट्री का जितना भी पार्ट पढ़ाऊंगा ना, वो दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दो महीने एग्जाम में है बच्चे, जी जान लगा दो, मैं तो ये बोलूंगा आपसे, जी जान लगा दिया ना तो माँ बाप भी खुश, तुम भी खुश, आने वाली पीढ़ी खुश, पहले वाली पीढ़ी खुश, पूरा गांव खुश, और नाम ही नाम है। अब अगर अपने कंफर्ट जोन ढूंढोगे, कंफर्ट जोन का मतलब होता है आप ढूंढते हो कि मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, मैं ये नहीं पढ़ूंगा, मुझे ये अच्छा नहीं लग रहा, मैं ये नहीं पढ़ूंगा, वो होता है आपका कंफर्ट जोन। कंफर्ट जोन में अगर घुस गए ना एक बार, तो कंफर्ट जोन में सिलेक्शन नहीं होता बच्चे। कंफर्ट जोन से बाहर आना होता है आपको। कंफर्ट जोन से बाहर का मतलब है जो चीज आपसे नहीं आ रही ना, क्यों नहीं आ रही भाई ये मुझसे, करूंगा मैं, वो चीज करो, वो कंफर्ट जोन से बाहर की चीजें होती हैं। क्योंकि जो आपसे आ रही है वो तो आती है, जो नहीं आ रही उनको अपने अपने पास अपने अनुकूल करो उनको, है ना, तब चीजें आपके कंफर्ट जोन से बाहर आएंगी और आप अपने सिलेक्शन की तरफ बढ़ोगे। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल यानी कि समद्विबाहु त्रिभुज, सम द्विबाहु त्रिभुज, द्विबाहु त्रिभुज। आपको यहां से इसके नाम से ही कुछ पता लग रहा होगा, सम द्वि, द्वि मतलब दो, सम मतलब इक्वल और बाहु मतलब भुजा, यानी कि जिसकी दो भुजा इक्वल हो। नाम से देख लो भाई, सम मतलब होता है इक्वल, द्वि मतलब दो और बाहु मतलब भुजा, है ना, बाहु मतलब भुजा। तो जिसकी दो भुजा बराबर हो, जिसकी दो भुजा बराबर हो, यानी कि ये भुजा मैं ए मान लूं, ये मान लूं, तो ये बी हो जाएगी। ये दोनों भुजा बच्चे इसकी बराबर होती हैं। ये क्या होता है आपका समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, ठीक है। अब इसके फॉर्मूलेज कुछ लिख लेते हैं, कॉपी में लिखेंगे इसके फॉर्मूलेज क्या होते हैं। बच्चे इसका पेरीमीटर बता दो, परिमाप के बारे में तो ज्यादा सोचने की जरूरत आपको है ही नहीं। परिमाप पेरीमीटर क्या होगा, जल्दी से इसका क्षेत्रफल की और बात कर लेते हैं, क्षेत्रफल की, और इसकी ना एक ऊंचाई भी पढ़ लेते हैं। ऊंचाई क्या होती है, हाइट क्या होती है, एक ऊंचाई इसमें वर्ड भी आता है हाइट, ये वाला है ना, ये ऊंचाई होती है। तो तीन फॉर्मूलेज हमें इसमें पढ़ने हैं। चलिए परिमाप क्या होता है सर, तीनों भुजाओं को जोड़ दो तो दो ए प्लस बी, ये तो हो गया परिमाप। इसके क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल होता है इसका बच्चे याद रखना B by four under root of four A square minus B square. याद रखना है बी यानी कि जो तीसरी साइड है उसका एक बटे चार, अंदर है फोर ए स्क्वायर, ए जो हमारी बराबर वाली भुजाएं हैं, four A square minus B square, ये इसकी क्षेत्रफल होता है। ऊंचाई होती है आपका एक बटे दो under root of four A square minus B square, यानी कि यहां तो बी बाई फोर है, यहां केवल एक बटे दो है ऊंचाई में। तो ये दोनों तीनों चीजें आपको समद्विबाहु में याद रखनी है। कॉपी में प्रॉपर अच्छे से नोट्स बनाओ, mensuration मैं कह रहा हूं क्लियर है, बहुत बढ़िया तरीके से क्लास तैयार करके लाया हूं mensuration की, ताकि परमवीर बैच की एंडिंग इस तरीके से हो कि आप अगर आने वाले अपने जूनियर्स को भी सलाह दो ना, तो ये दो कि भाई जो बैच वो चलाते हैं ना, वो गजब का ही चलाते हैं यूट्यूब पर। ऐसा नहीं है कि यूट्यूब पर केवल प्रमोशन करते हैं कि पेड बैच ले लो, पेड बैच ले लो, पेड बैच ले लो, ऐसा नहीं होता है, है ना भाई। जिसको लेना है वो लेगा, अगर आपको जरूरत है ना पेड बैच की तो आप लोगे। मेरे कहने से कुछ नहीं होगा कि मैं आपसे कहता हूँ भाई पेड बैच ले ले, पेड बैच ले ले, आप तीसरे पेड बैच ले लो, मैं गाली देने लगोगे, इसका क्या फायदा है भाई, मैं तो नहीं ले रहा। आपको लेना है तो आप लोगे, वो आपकी अपनी कॉल है, ठीक है। लेकिन अगर हम यहां पर भी क्वालिटी ना दें उसके चक्कर में, तो वो हमारी शिक्षा के साथ और आपके साथ धोखा है, ठीक है। तो यहां पर परिमाप, क्षेत्रफल और ऊंचाई, तीनों चीजें आपने बहुत अच्छे से देखी है। अब इसके ऊपर क्वेश्चंस देख लेते हैं दो चार। ये देखना भाई, चलिए ये सवाल देखिए एक बार। एक समद्विबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है ना वो 12 वर्ग मीटर, 12 वर्ग सेंटीमीटर है तथा इसके बराबर भुजाओं में से प्रत्येक की लंबाई 5 सेंटीमीटर है, तो आधार की लंबाई क्या होगी? आधार की लंबाई क्या होगी? इसमें पानी डाल दिया रजनीश। चलो, एक समद्विबाहु, समद्विबाहु यानी कि बच्चे आइसोसेलेस की बात कर रहा है, इसकी दोनों भुजाएं होती हैं बराबर। तो आइसोसेलेस अगर मैं यहां पर बनाऊं तो आइसोसेलेस ट्रायंगल वो कह रहा है कि जिसकी प्रत्येक जो बराबर वाली भुजा है ना वो पांच सेंटीमीटर है, यानी कि ये भी पांच है, ये भी पांच है, यानी कि वो बी के बारे में पूछ रहा है आपसे कि बराबर वाली जो भुजा है वो पांच पांच है और तीसरी भुजा बता दो क्या होगी, और इसका क्षेत्रफल भी दे दिया। बच्चे क्षेत्रफल का फॉर्मूला तो आपने पढ़ा है भाई, क्या होता है सर? आपने ही तो बताया अभी कि B by four under root four A square minus B square. Yes, क्षेत्रफल कितना है? बारह है, बी कितना है वो आपने निकालना है, अंडर रूट फोर ए स्क्वायर कितना है? पांच पूरे पच्चीस और माइनस बी स्क्वायर, तो कितना आ गया? ये चार इधर जाएगा तो बी अंडर रूट सौ माइनस बी स्क्वायर बराबर अड़तालीस। अब सर इसे कैसे सॉल्व करें? रुक जाओ, इसे आगे सॉल्व मत करना, इसको यहीं पर रोक दो, ऑप्शन चेक करो।
ऑप्शन चेक करो कि किस बी की वैल्यू पर, वो आधार की लंबाई बी का मान पूछ रहा है ना, तो किस बी की वैल्यू पर मुझे 48 मिल रहा है, जल्दी से बता दो। ऐसी बी की कौन सी वैल्यू है जिसे मैं यहां पर रख दूं तो मुझे इक्वल में 48 मिल जाए। बच्चे अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो भाई दोनों तरफ वर्ग करना पड़ेगा और फिर आपका द्विघातीय समीकरण क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। अब सबसे पहले मैं 6 को चेक करता हूं, क्या 6 का बी का मान रखने पर 6 गुणा 100 माइनस 6 का स्क्वायर होता है 36, तो 6 गुणा 100 में 36 गए 64 और 64 का रूट होता है 8, तो कितना आ जाएगा 48। कितना आ जाएगा 48 आ जाएगा। मेरा 48 आ रहा है, लेकिन रुकना भी, रुकना भी आप 8 को और चेक करते हैं, 8 को और चेक करते हैं कि यहां पर अगर मैंने 8 रखा तो कितना आ जाएगा 100 माइनस चौसठ, तो 8 गुणा 36 यानी कि 6, यहां भी 48 बन रहा है, यहां भी 48 बन रहा है। तो भैया इसका मान 6 होगा या फिर इसका मान 8 होगा, बताओ जल्दी से, 6 होगा या 8 होगा, बताओ। कुछ भी हो सकता है भाई, बस कंडीशन हमारी एक फॉलो करनी चाहिए कि किसी भी त्रिभुज की दो भुजाओं का योग तीसरी से बड़ा होना चाहिए। किसी भी त्रिभुज की दो भुजाओं का योग तीसरी से बड़ा होना चाहिए, ये आपने कंडीशन फॉलो करनी चाहिए। जैसे मैं यहां पर करूं कि चौसठ आठ आठ छह अड़तालीस छह छह आठ अड़तालीस, सही है। तो यहां पर अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई 5 और 5 10, 10 क्या अगर मैं 6 को ले रहा हूं, 6 से बड़ा है, हाँ। 6 और 5 11, बिल्कुल बड़ा है, 6 और 5 11 बिल्कुल। 8 को ले लूं, 5 और 5 10, 8 से बड़ा, 8 5 13, भाई बिल्कुल सही है दोनों। बताओ 8 ही सही क्यों है, मेरा आपसे यही जानना है, 8 ही सही क्यों है, मेरा आपसे सवाल है 8 ही सही क्यों है, 6 गलत क्यों है? बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही पकड़े, बिल्कुल सही पकड़े। देखो यहां पर ना एक चीज हम देखेंगे, एक चीज हमें देखेंगे, क्योंकि यहां पर जो क्षेत्रफल है ना बच्चे वो 12 आ रहा है, ठीक है, वो क्षेत्रफल हमारा 12 आ रहा है। अगर हम एक काम करें, अगर हम 6 मान लेते हैं तो क्या यहां पर हमारा क्षेत्रफल 8, अरे क्या हो गया, एक सेकेंड चेक कर, चलो मैं दोनों को चेक कराता हूं, टेंशन ना लो, दोनों को मैं चेक कराता हूं, दोनों को चेक करते हैं। हमारा क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है बी बाई फोर। अगर मैंने छह को रखा तो छह बटे चार under root of four A square कितना आएगा, फोर ए स्क्वायर पांच पूरे पच्चीस चौके सौ, और माइनस का बी स्क्वायर, माइनस का बी स्क्वायर यानी कि छत्तीस, तो छह बटे चार गुणा कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा, सौ में से छत्तीस गए आठ आएगा, और चौसठ चौसठ का आएगा आठ, चार दूनी आठ, छह दूनी बारह, यहां भी बारह बन रहा है। लेकिन अगर मैं आठ को लेता हूं तो आठ से क्या बन रहा है, एक बार आठ को देखिए, तो आठ बटे B by four under root of four A square यानी कि सौ माइनस चौसठ, तो आठ बटे चार गुणा आएगा छत्तीस छह, आठ छह अड़तालीस बटे चार बारह। बच्चे इसकी दोनों भुजाएं बराबर हैं, मतलब दोनों भुजाओं से आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, दोनों भुजाओं से आंसर सही आ रहा है, आपका छह भी आंसर सही है और आपका आठ भी आंसर सही है, ठीक है, आपका छह भी आंसर सही है और आपका आठ भी आंसर सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एक बार क्वेश्चन और करा देता हूं मैं आपको, इस क्वेश्चन को करना समद्विबाहु के को, इस क्वेश्चन को और करो, सारी कंडीशन चेक होगी बच्चे, हमारा एरिया सेम आ रहा है, हमारी कंडीशन सारी सेटिस्फाई हो रही है, उससे कुछ नहीं पड़ेगा, ट्रिपलेट से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तीन चार पांच का ट्रिपलेट जब भी बनेगा। चलो सवाल करेंगे जल्दी से कि एक समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप 40 सेंटीमीटर है, इसका पार्श्विक भुजा तथा आधार का अनुपात सात छह है, तो भाई त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, जल्दी से बताओ, सवाल को बताओ क्या होगा, जल्दी से बताएंगे क्या होगा। एक समद्विबाहु त्रिभुज का जो परिमाप है वो 40 सेंटीमीटर है, उसने कहा इसकी पार्श्विक भुजा, पार्श्विक भुजा यानी कि lateral side and base area, base sorry lateral side और बेस, पार्श्विक होती है यानी कि जो लेटरल साइड होती है, अनुपात सात छह है, यानी कि ये भी सात रेशियो है, ये भी सात रेशियो है और ये भी ये है छह रेशियो, ये उसने बोला, और इसका परिमाप उसने दे दिया 40 सेंटीमीटर। क्या इसकी भुजा आप निकाल सकते हो? क्या इसकी भुजा यहां से निकाल सकते हो? हाँ जी सर बिल्कुल निकाल सकते हैं यहां से इसकी भुजा। कैसे भाई, आप तीनों को जोड़ दो, सात और सात चौदह, चौदह छह बीस, आर का मान कितना है, बीस आर का मान है चालीस, तो आर का मान कितना हो जाएगा, आर का मान हो जाएगा दो, यानी कि सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह और छह दूनी बारह। बच्चे आपको यहां पर चौदह, चौदह और बारह मिल गया। एरिया का फॉर्मूला होता है B by four under root of four A square minus का बी स्क्वायर, रखिए और आपका आंसर आ जाएगा। जल्दी से मुझे बता दो यहां पर आपका आंसर कितना आएगा, आपका उत्तर कितना आएगा, जल्दी से बता दो। तो यहां पर आप बी का मान रखेंगे बारह, बारह बटे चार under root of four A square, A कितना है आपका चौदह, तो वन नाइनटी सिक्स माइनस का बी स्क्वायर यानी कि एक सौ चवालीस। तो एक सौ छियानवे गुणा चार कितना होता है, चार छिंग चौबीस हासिल के दो, चार नाम छत्तीस और दो अड़तीस, तीन चार एकम चार तीन सात, माइनस वन फोर्टी फोर, और ये कितना है चार तिया बारह, तीन है, तो तीन अंडर रूट ऑफ जीरो, आठ में से चार गए चार, सात में से एक गया छह, तो तीन गुणा चौसठ का आठ बाहर आ जाएगा, रूट दस बचेगा, तो आपका आ गया चौबीस अंडर रूट दस। कितना आ गया चौबीस अंडर रूट दस, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। कितना आएगा चौबीस अंडर रूट दस, बिल्कुल सही जवाब। ठीक है, तो ये समद्विबाहु के कुछ सवाल हो गए। अब चलते हैं बढ़िया वाले सवालों की तरफ, मतलब बढ़िया वाले ट्रायंगल की तरफ, जो सबसे बेस्ट ट्रायंगल है, जिसको बोलते हैं समकोण त्रिभुज, इसके बारे में पढ़ते हैं बच्चे। हमने इसको भी पढ़ा, समद्विबाहु को, हमने विषमबाहु को, हमने समबाहु को, तीनों को क्लियर कर लिया। अब चलते हैं अपने समकोण यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल की तरफ। टॉपिक डालेंगे समकोण त्रिभुज यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल, समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज यानी कि right angle triangle. Right angle triangle क्या होता है सर, अभी बताऊंगा। Right angle triangle, right angle triangle क्या होता है बच्चे, एक ऐसा त्रिभुज होता है जिसका एक कोण, जिसका एक कोण क्या होगा, जिसका एक कोण होगा आपका ये नब्बे डिग्री का, यानी कि ये एंगल इसका नब्बे डिग्री का होता है। इसको बोलते हैं राइट एंगल ट्रायंगल, इसको बोलते हैं समकोण त्रिभुज। ठीक है, समकोण त्रिभुज यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल होता है जिसका एक कोण नब्बे डिग्री का। सर इसका क्या मतलब है, यानी कि ये दोनों साइड एक दूसरे के लंबवत होती हैं, परपेंडिकुलर होती हैं, परपेंडिकुलर होती हैं। इसको बोला जाता है आपका, इसको क्या बोला जाता है और इसको क्या बोला जाता है, तीनों को बताएंगे बच्चे। इसको बोला जाता है आपका हाइट, हाइट बोला जाता है, इसको बोला जाता है बेस, और इसको बोला जाता है आपका हाइपोटेनस, या फिर इसको हाइट भी, इसको परपेंडिकुलर भी बोल देते हैं, परपेंडिकुलर नाम भी है ना कोई सी मूवी में किसी का, परपेंडिकुलर, इसको बोलते हैं हाइपोटेनस। ठीक है, इसको बोलते हैं हाइपोटेनस। इंग्लिश में अगर मैं बताऊं तो इसको बोलते हैं कर्ण, इसको बोलते हैं आधार, और इसको बोलते हैं लंब।
ठीक है, शॉर्ट में लिख देते हैं पी परपेंडिकुलर, हाइपोटेनस एच और आधार यानी कि बेस, ये इसको बोला जाता है। ठीक है, हाँ, गैंग्स ऑफ वासेपुर, हाँ ये चीज कहीं भी पूछ लो तुमसे। अभी मैं तुमसे पूछने लगूँ ना कि मैंने इक्विलेटरल ट्रायंगल का मैंने हाइट का क्या फॉर्मूला रटवाया आपको, अभी अब पता नहीं चलेगा, है ना, अभी पता नहीं चलेगा आपको, लेकिन ये पता है कि उसमें गैंग्स ऑफ वासेपुर में था सर उसका नाम। चलो भाई इसके कुछ फॉर्मूलेज देख लेते हैं। इसके फॉर्मूले कहता है कि अगर आप लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग करते हो तो कर्ण का वर्ग मिलता है, हाइपोटेनस का वर्ग आपको मिलता है। अगर आप परपेंडिकुलर का स्क्वायर करते हो, अगर आप परपेंडिकुलर का वर्ग प्लस बेस का वर्ग करते हो तो आपको मिलता है हाइपोटेनस का स्क्वायर। ये बात है जो ट्रिपलेट बनाती है, जो हमारे त्रियक बनाती है ना, ये बात वही है। क्या है? त्रियक बनाती है P square plus B square बराबर एच स्क्वायर, और इसी को ही बोला जाता है पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम इसी को ही बच्चे बोला जाता है पाइथागोरस थ्योरम। यानी कि आप लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग करके जोड़ोगे ना तो आपको कर्ण का वर्ग मिलना चाहिए। आपको कर्ण, रूबी कुमारी सर और कितना पढ़ाइएगा अब, क्लास क्लास ओवर नहीं, क्लास तो लंबी चलेगी अभी, ये क्लास तो आपकी ढाई बजे तक चलेगी कम से कम, क्योंकि अभी तो इसके बाद मुझे आपको स्क्वायर पढ़ाना है, आयत पढ़ाना है, वर्ग, ये दोनों तीनों चीजें पढ़ाना है। तो अभी अगर आप चाहते हैं, आप थक गए तो आप प्लीज जा सकते हैं, बाद में देख लेना क्लास को। चलो भाई क्या है, मैंने कहा लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग बराबर हमारा क्या होता है, कर्ण का वर्ग होता है। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कुछ ट्रिपलेट, अब मैं आपको सम ट्रिपलेट बताता हूं। सम ट्रिपलेट यानी कि अगर मैंने यहां पर कोई ट्रायंगल बना दिया ना, तो ये भुजा अगर तीन है सपोज और ये चार है, तो अगर आप तीन का वर्ग करके चार का वर्ग करके जोड़ोगे तो हाइट हाइपोटेनस का वर्ग मिलना चाहिए। तो नौ प्लस सोलह कितना, हाइपोटेनस का वर्ग, तो हाइपोटेनस कितना आ गया, अंडर रूट ऑफ सोलह नौ पच्चीस यानी कि पांच। तो ये तीन है ये चार है, तो जरूरी सी बात है इसको पांच बनना पड़ेगा, इसको पांच बनना पड़ेगा। और ऐसे कुछ लिखे हुए, मैं कह रहा हूं कुछ लिखे हुए ट्रिपलेट हैं जो आपको बिल्कुल मुंह जबानी याद होने चाहिए। यानी कि अगर जिक्र होगा ना तीन का और चार का, तो पांच का दिमाग में बात आनी चाहिए, पांच होता है ट्रिपलेट। अगर हो पांच बारह तो तुरंत आ जाना चाहिए, तेरह भी होता है इसका ट्रिपलेट में, है ना। तो ऐसे मैं कुछ ट्रिपलेट आपको लिखवा रहा हूं जो यहां पर इस राइट एंगल ट्रायंगल समकोण त्रिभुज में फिट बैठते हैं। तो लिखेंगे सम इंपोर्टेंट ट्रिपलेट, फिर इसका एरिया पेरिया सब लिखाऊंगा, टेंशन मत लो। सम इंपोर्टेंट ट्रिपलेट।
सम इंपोर्टेंट ट्रिपलेट्स। एक होता है भाई तीन, चार और पांच। जो सबसे बड़ी भुजा होती है ना, जो सबसे बड़ी भुजा होती है बच्चे, वो हमारी क्या होती है, हाइपोटेनस होती है। याद रखना किसी भी समकोण त्रिभुज में हाइपोटेनस जो कर्ण होता है वो सबसे बड़ी भुजा होगी, सबसे बड़ी भुजा होगी, सबसे बड़ी, ठीक है। तो यहां पर तीन चार पांच होगा। इसके बाद में अगर इसका डबल भी आप कर दोगे ना, वो भी ट्रिपलेट बनता है। तीन का डबल छह कर दो, चार का डबल आठ कर दो, पांच का डबल दस कर दो, ये भी ट्रिपलेट होता है। इसका भी अगर आप डबल कर दोगे बारह, सोलह और बीस, ये भी ट्रिपलेट होता है। सब ट्रिपलेट होते हैं डबल वाले, ठीक है। तो और बताऊं, पांच, बारह और तेरह का। इसके बाद में और क्या ट्रिपलेट बन सकता है भाई, याद याद दिलाते रहे ना मुझे कौन कौन से ट्रिपलेट बनते हैं। नौ, चालीस, इकतालीस, ये भी इंपॉर्टेंट ट्रिपलेट है। और क्या है, बीस, इक्कीस, उनतीस भी ट्रिपलेट बनता है ना, बीस, इक्कीस, उनतीस, चार सौ, चार सौ इकतालीस, आठ सौ इकतालीस, हाँ ये भी बनता है। एक ट्रिपलेट होता है सात, चौबीस, पच्चीस का, ये मुंह जबानी याद रहनी चाहिए आपको बिल्कुल, सात, चौबीस, पच्चीस का। और क्या बनता है, नौ, बारह, पंद्रह का। अब तुम बताओ कौन कौन से ट्रिपलेट मैं यहां पर लिखूं, तुम्हें कौन कौन से याद है? दो चार मुझे याद आ गया कमेंट में देखकर तो मैं वो लिख दूंगा। आठ, पंद्रह, सत्रह, हाँ ये भी अच्छा ट्रिपलेट है बच्चे, इसको भी लिख लो। आठ, पंद्रह, सत्रह को, आठ, पंद्रह, सत्रह, ये भी ट्रिपलेट होता है। और कोई बारह, पैंतीस, सैंतीस, ये भी होता है, याद आ गया मुझे। बारह, पैंतीस, सैंतीस, ये भी ट्रिपलेट है। और कोई, अरे वो ग्यारह, साठ, इकसठ, वो ट्रिपलेट काम नहीं आता इतना। सात, चौबीस, पच्चीस लिख तो दिया, सात, चौबीस, पच्चीस, अट्ठावन, बावन, अट्ठावन, अरे क्या लिख रहे हो, बारह, पैंतीस, सैंतीस लिख दिया, ठीक है। तो आप इतना ट्रिपलेट याद रखना, बाकी एक दो अगर एक सवाल में भी आए ना उसको वहां से याद कर लेंगे, लेकिन ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट ट्रिपलेट है जो आपको याद रहने चाहिए। तीन, चार, पांच, छह, आठ, दस, पांच, बारह, तेरह, नौ, चालीस, इकतालीस, बीस, इक्कीस, उनतीस, सात, चौबीस, पच्चीस, नौ, बारह, पंद्रह, आठ, पंद्रह, सत्रह, बारह, पैंतीस, सैंतीस, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रहनी चाहिए, चीजें आपको ध्यान में रहनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब ये ट्रिपलेट हो गए। अब जैसे मैं आपसे यहां पर कुछ फॉर्मूले लिखवाता हूं, कुछ फॉर्मूले लिखवा देता हूं, उसके बाद में क्वेश्चंस कराऊंगा। फॉर्मूले लिख लो भैया समकोण त्रिभुज के। समकोण त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है, जो एरिया होता है, जो क्षेत्रफल होता है, वो होता है एक बटे दो गुणा लंब गुणा आधार। एक बटे दो गुणा लंब गुणा आधार। अगर यहीं पर मैं आपसे परिमाप पूछने लगूं, पेरीमीटर क्या होता है, जल्दी से कोई मुझे बता सकता है क्या? कोई भी मुझे बता सकता है क्या?
चलिए बताएंगे, चिराग बैच में सब दोबारा से होगा, टेंशन ना लो भाई। परिमाप की अगर मैं बात करूं तो तीनों को जोड़ दो भैया, P प्लस B और प्लस H, तीनों को जोड़ दिया मैंने, लंब को, आधार को और कर्ण को, तीनों को जोड़ दिया तो परिमाप मिल गया मुझे। अगर यहीं पर मैं आपसे पूछने लगूं कि इसका, इसका परिवृत्त की त्रिज्या क्या होगी, परित्रिज्या भी बोल सकते हो आप। परित्रिज्या जो होती है ना वो एच बाई टू होती है, यानी कि कर्ण का आधा इसकी परित्रिज्या होती है। इसकी अगर मैं अंतःत्रिज्या आपसे पूछने लगूं, अंतःत्रिज्या जो होती है इसका इन रेडियस, ये कैपिटल आर है, ये स्मॉल आर है, ये होता है आपका P plus B minus H और बटे दो, ये इसका अंतःत्रिज्या। ये कुछ फॉर्मूलेज हैं जो आप याद रखेंगे और यही कहानी है समकोण त्रिभुज की, यही कहानी है समकोण त्रिभुज की। इंग्लिश में क्या परित्रिज्या, यानी कि आप इसको बोल दो भाई परित्रिज्या को सरकम रेडियस, सरकम रेडियस, अंतःत्रिज्या इन रेडियस, इन रेडियस, परिमाप होता है पेरीमीटर, क्षेत्रफल होता है एरिया, ठीक है। तो ये इनकी इंग्लिश हो गई। तो यही कहानी है समकोण त्रिभुज की, यहीं से सवाल बनता है और कैसा बनता है वो भी मैं आपको बताऊंगा बच्चे। लेकिन आपको ये पता होना और ये फिंगर टिप्स पे रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। कहीं कहीं सवालों में पता है क्या होगा, आपको भुजा दे देगा और आपसे क्षेत्रफल पूछेगा, आपको ये नहीं बोलेगा ये समकोण त्रिभुज है, ये समकोण त्रिभुज है, ये आपसे नहीं बोलेगा। आपसे बोलेगा किसी त्रिभुज की भुजा है मान लो 20, 21 और 29, और आपसे बोलेगा कि इसका क्षेत्रफल बता दो। अगर आप नहीं जानते हैं तो फिर आप हीरोज फॉर्मूले से जाएंगे। किससे जाएंगे? हीरोज फॉर्मूले से आप जाएंगे, जो आपने पढ़ा है कि under root of S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, वहां से आप इसका क्षेत्रफल निकालेंगे, निकल जाएगा। लेकिन अगर आप जानते हैं कि 20, 21 और 29 भाई हमारा ट्रिपलेट होता है, त्रियक होता है किसका, समकोण त्रिभुज का, तो आप उसका एरिया निकाल दोगे, एक बटे दो गुणा बेस गुणा आधार, आधार गुणा ऊंचाई। सम ट्रिपलेट मतलब अमित यादव आप लेट जुड़े हो बच्चे, अभी अभी आपने ज्वाइन किया इसलिए आप पूछ रहे हो। मैं बता चुका हूं ट्रिपलेट कैसे बनता है, मैंने एग्जाम्पल भी बताया था ट्रिपलेट का। ट्रिपलेट यानी कि तीन की पेयर जो बनती है समकोण त्रिभुज की, ठीक है। तो यहां पर अब मैं आपको बताऊं, ये चीजें आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर रहनी चाहिए। अब एक सवाल मैं आपको देता हूं, सवाल देता हूं, ऐसे आएगा सवाल, किसी त्रिभुज की भुजाएं, किसी त्रिभुज की भुजाएं, किसी त्रिभुज की जो भुजाएं है ना वो है क्या, 9, 40, किसी त्रिभुज की, किसी त्रिभुज का आधार, चालीस है, या फिर किसी त्रिभुज की भुजाएं, त्रिभुज की भुजाएं क्रम से नौ, चालीस तथा इकतालीस है, इकतालीस है, तो क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो क्षेत्रफल क्या होगा? तो आप क्या बताएंगे यहां पर? जैसे आपको नहीं पता कि सर नौ चालीस इकतालीस है, ये हमारा आ, क्या होता है, ये हमारा समकोण त्रिभुज की भुजाएं होती है। अगर आप नहीं जानते तो आप फिर इसको जाएंगे हीरोज फॉर्मूला से। पहले आप इसका सेमी पेरीमीटर निकालेंगे, सेमी पेरीमीटर निकालकर फिर under root of S, S minus A, S minus B, S minus C करोगे, आ जाएगा वहां से भी क्षेत्रफल। लेकिन अगर आप जानते हैं नौ चालीस इकतालीस, भाई ये तो होती है हमारी किसकी, राइट एंगल ट्रायंगल, समकोण त्रिभुज की भुजाएं, और समकोण त्रिभुज का तो एरिया होता है एक बटे दो, और इकतालीस भुजा को छोड़ दो क्योंकि ये तो हाइपोटेनस है, सबसे बड़ी भुजा को छोड़ दिया करो, वो तो कर्ण है, और बाकी दो को गुणा कर दो, नौ गुणा चालीस कितना होगा, बीस बार, और नौ दूनी अठारह, आंसर कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी आ जाएगा, बिल्कुल करेक्ट है। तो इस तरीके से आप सवालों को कर सकते हो। चलिए सवाल कराता हूं मैं आपको, देखना इस सवाल को, चलो करेंगे सवाल को। चलो आज ट्रायंगल पे छोड़ दूंगा आपको मैं, आज आज मैं त्रिभुज, कल कल में हम क्वाड्रिलेटरल कर लेंगे। और बताओ, कल कल में क्वाड्रिलेटरल यानी कि चतुर्भुज कर लेंगे, ठीक है। नहीं कर रहा आपके ज्यादा, आपको ज्यादा परेशान मैं, दस मिनट और ले लो बस आपका, ये चार पांच सवाल करा दूं इसके, फिर कल कल में चतुर्भुज क्वाड्रिलेटरल की क्लास करा दूंगा। सर राइट एंगल ट्रायंगल में लाल बटे कक्का पर क्वेश्चन लाओ। अबे जो सुना वही गा दिया। लाल बटे कक्का कहाँ पे लगता है? ट्रिग्नोमेट्री में लगता है। ट्रिग्नोमेट्री कराऊं यहां पर मैं तुम्हें, त्रिकोणमिति कराऊं मैं यहां पर तुम्हें, बस सुन लिया कहीं से लाल बटे कक्का लगता है सर, उस पर क्वेश्चन लाओ। क्या क्या सुनते रहते हो तुम, जो तो जो तुम सुनते हो सब कराऊं क्या यहाँ पर? ऐसी तो बहुत सारी चीजें हैं जो तुम सुनते हो और मैं यहाँ पर करा नहीं सकता। क्या क्या फरमाइश लाते हो तुम। लाल बटे कक्का बच्चे वो आपके एंगल निकालने के काम आती है हमारे उसमें ज्योमेट्री में, हमारी ट्रिग्नोमेट्री में। ज्यादा मत सुना करो, जो पढ़ा रहा हूं उस, उसको उस पर फोकस रखो बस। एक त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात पांच बारह तेरह है। बच्चे आपने एक चीज देखी कि जैसे ही भुजाओं का रेशियो मुझे पांच बारह तेरह दिखा, पांच बारह तेरह दिखा, मेरे दिमाग में बत्ती जली, पांच बारह तेरह तो समकोण त्रिभुज होता है। देखो यहां पर उसने कहीं भी जिक्र नहीं किया समकोण त्रिभुज है, उसने भुजा बोल दी कि भुजाओं का जो रेशियो है ना वो पांच बारह और तेरह है। भाई मैं समझ गया कि ये पांच बारह तेरह ना ये हमारा समकोण त्रिभुज होगा, हंड्रेड परसेंट समकोण त्रिभुज होगा। तो यहां पर आप क्या इसको ऐसे कह सकते हो, पांच आर, बारह आर और तेरह आर, क्या हो जाएगा, तेरह पांच अट्ठारह बारह तीस आर, तो इसका भैया परिमाप हो गया, और परिमाप तो साठ दिया हुआ है, तो यहां से आर का मान कितना आ गया, आर का मान आ गया साठ बटे तीस यानी कि दो। आर का मान भैया दो आ गया, तो भुजा क्या हो गई, पांच दूनी दस, बारह दूनी चौबीस और तेरह दूनी छब्बीस, ये हो गई भुजा। क्षेत्रफल पूछा है, बड़ी भुजा को हटा दो, एक बटे दो गुणा दस गुणा चौबीस, दो पंजे दस और चौबीस पंजे एक सौ बीस। आंसर कितना होगा बच्चे, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब आपका 120 सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। चलिए परमवीर बैच का प्रैक्टिस सेट आएगा भाई, दस तारीख से आएगा। एक यदि एक समकोण त्रिभुज का परिमाप 144 सेंटीमीटर है और कर्ण जो है वो पैंसठ सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज की सबसे छोटी भुजा का माप। यहां पर आपको मैं थोड़ा सा टेक्निकल कराऊंगा, थोड़ी सी चीजें आपको मैं टेक्निकल कराऊंगा जो आपको सोचकर अपना आंसर बताना है। देखना, ट्रिपलेट सबसे ज्यादा कारगर है, ट्रिपलेट। ट्रिपलेट पता है तो आप कर जाएंगे। जैसे देखिए वो कह रहा है कि समकोण त्रिभुज की जो परिमाप है ना वो 144 है और उसने कर्ण दे दिया, हाइपोटेनस दे दिया पैंसठ। अब देखना आपको टेक्निकल कैसे कराता हूं। कर्ण कितना है, पैंसठ है। आपने जो ट्रिपलेट पढ़ा पैंसठ वैसठ का ट्रिपलेट नहीं पढ़ा ना, पढ़ते हम पैंसठ का ट्रिपलेट, हमने तो सर एक ट्रिपलेट पढ़ा है, हमने तो एक ट्रिपलेट पढ़ा है कि तेरह गुणा पांच पैंसठ होता है। हमने तो सर इतना पढ़ा है कि तेरह गुणा पांच पैंसठ होता है, पढ़ा है कि नहीं, तेरह गुणा पांच पैंसठ होता है। अब तेरह गुणा पांच मैं इसको लिख दूं, तेरह एक सॉरी तेरह गुणा पांच ट्रिपलेट नहीं, हमने गुणा पढ़ा है कि तेरह ट्रिपलेट किस में आता है, तेरह ट्रिपलेट आता है पांच बारह और तेरह में। पांच बारह तेरह का ट्रिपलेट तो पढ़ा है आपने कि नहीं पढ़ा? पांच बारह तेरह का ट्रिपलेट तो पढ़ा है कि नहीं पढ़ा? हाँ जी सर पढ़ा है, पांच बारह और तेरह का ट्रिपलेट। ओके, अब यहां सब में पांच से गुणा हो रही है तो यहां भी पांच से गुणा कर दूं तो यहां भी पांच से गुणा हो जाएगी, तो भुजा हो जाएंगी पच्चीस, बारह पंजे साठ और पैंसठ। लेकिन उससे पहले एक चीज देखो कि क्या तीनों का योग परिमाप 144 है? अगर नहीं है ना तो पैंसठ फिर किसी और के साथ ट्रिपलेट बना रहा होगा, किसी और के साथ ही ट्रिपलेट बना रहा होगा अगर ऐसा नहीं है तो। हालांकि बहुत सारे सवालों में आपको ऐसे ही मिलेगा, आप देखेंगे साठ पच्चीस और पैंसठ नहीं बना रहा यार, ये तो ये तो नब्बे हो गया, नब्बे और नौ छह पंद्रह डेढ़ सौ हो गया, एक सौ चवालीस चाहिए, मतलब कि ये पांच बारह तेरह का ट्रिपलेट नहीं बनेगा। यहां पर कुछ और हो रहा है भाई, कुछ और हो रहा है, सोचते हैं क्या हो रहा है यहां पर। यहां पर ये पैंसठ है, ठीक है, एक भुजा उसने दे दी, तो उसने परिमाप दिया है, मैं इसको एच मान ले, आ, क्या मान लूं, P मान लो इसको B, तो P plus B plus पैंसठ किसके बराबर है, एक सौ चवालीस के। तो यहां से P plus B कितना आ गया भाई, P plus B आ गया एक सौ चवालीस माइनस पैंसठ, तो चौदह में से पांच गए नौ और तेरह में से छह गए सात, यानी कि P plus B कितना आ गया बच्चे, दोनों का योग आ गया आपके पास कितना, 79। दोनों का योग आ गया आपके पास 79। अब यहां पर ना थोड़ा सा यूनिट डिजिट से जाएंगे, थोड़ा सा यूनिट डिजिट से, क्योंकि हमें दोनों का योग मिल गया 79, इन दोनों का योग। उसने सबसे छोटी भुजा पूछी है, किसी एक भुजा को देख लो बच्चे, अगर एक भुजा 38 है, देखो एक तो पैंसठ है भाई, एक तो पैंसठ है, ये तो क्लियर है। अब ये दो भुजा मुझे ज्ञात करनी है और दोनों का योग 79 है, दोनों का योग ना 79 है। तो अगर मैं एक को 38 ले लेता हूं तो दूसरी भुजा कितनी आ जाएगी, 79 में से 38 घटा दो, 9 में से 8 गया 1 और 7 में से 3 गए 4, यही होगी। अब क्या इन दोनों का योग मिलाकर पैंसठ के वर्ग के बराबर जा रहा है? क्या इन दोनों का योग मिलाकर पैंसठ के वर्ग के बराबर जा रहा है? तो वो हमें थोड़ा सा करना पड़ेगा भाई। आठ अट्ठे चौसठ, चार है और एक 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 पांच, यूनिट डिजिट पांच से मैच कर रहा है। बहुत खतरनाक चीज चल रही है यहाँ पर, बहुत खतरनाक चीज चल रही है, बहुत खतरनाक चीज, क्योंकि आठ और एक नौ, चार तीन सात, तो क्या करें फिर हमें भैया स्क्वायर करके देखना पड़ेगा। पांच पूरे पच्चीस और छह सत्ते बयालीस, बयालीस पच्चीस तो इसका हो गया। अड़तीस का वर्ग कितना होता है, अड़तीस का वर्ग आठ अट्ठे चौसठ, छह आठ तिया चौबीस और छह तीस, कितना हो गया, तीन अट्ठे चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस, दो तीन तीन और दो ग्यारह, कितना होता है भाई। इसका ट्रिपलेट याद करेंगे निकाल कर, इसका ट्रिपलेट याद करेंगे निकाल कर। एक बच्चा कह रहा सोलह तिरसठ पैंसठ, बच्चे निकाल लेते हैं। अब आप इसमें घुस गए ना तो ट्रिपलेट निकाल कर ही मानेंगे, तब याद करेंगे, तुम्हारे कहने से नहीं करेंगे। तो चार चार तीन और एक चार, ये आ गया वन ट्रिपल फोर आ गया, ठीक है। अब फिर इकतालीस का कर देंगे, तो इकतालीस एकम इकतालीस, चार एकम चार, चार चौके सोलह, एक चार चार आठ, सोलह सौ इक्यासी। तो इसको सोलह सौ इक्यासी में जोड़ेंगे, कितना आएगा, चार और एक पांच, आठ चार बारह, छह और चार दस, दस और एक ग्यारह, एक दो और एक तीन, इकतीस सौ पच्चीस बयालीस सौ पच्चीस के बराबर नहीं है, नहीं है तो फिर आप यहां पर इसको हटा दो। फिर मैं मान के चलूंगा सोलह, फिर ये दो भुजाएं लेकर चलेंगे सोलह, एक भुजा को सोलह माना तो दूसरी कितनी होगी, नौ में से छह गए तीन और सात में से एक गया छह, तिरसठ। अब इन दोनों का वर्ग देख लो, छह छिंग छत्तीस, तीन तिया नौ, नौ और छह पंद्रह बन रहा है, तो सोलह का वर्ग होता है दो सौ छप्पन, तिरसठ का वर्ग और कर लो, तीन तिया नौ, तीन छह अट्ठारह, छह तिया अट्ठारह, छह छिंग छत्तीस और एक सैंतीस, तो नौ आठ और आठ सोलह, सात और एक आठ और एक नौ, तीन। और इसमें दो सौ छप्पन अगर मैं जोड़ दूं तो नौ और छः पंद्रह, छः और पाँच ग्यारह और एक बारह, नौ और दो ग्यारह और एक बारह, बयालीस पच्चीस आ गया बच्चे, यानी कि यही ट्रिपलेट है। और छोटी भुजा क्या हो जाएगी, सोलह हो जाएगी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब बड़ा नहीं हो गया, बड़ा नहीं हो गया, ये ट्रिपलेट हमारे पास था ही नहीं, ट्रिपलेट था ही नहीं, सोलह तिरसठ पैंसठ। एक बच्चा बहुत देर से कमेंट भी कर रहा है सर ये ट्रिपलेट पढ़ा है मैंने, कोई बात नहीं बच्चा, आप अपने ट्रिपलेट में लिख लो कि सोलह तिरसठ पैंसठ। देखो अगर ट्रिपलेट नहीं पता तो इतना टाइम तो लगना है बच्चे, ट्रिपलेट नहीं पढ़ा तो इतना टाइम ट्रिपलेट निकालने में लगना है ही है आपको। तो भैया ये ट्रिपलेट आप याद कर लेना, अपने उस जहां पर ट्रिपलेट लिखे थे नीचे लिख लेना कि सोलह तिरसठ पैंसठ का भी ट्रिपलेट होता है, ठीक है। क्वेश्चन रॉन्ग नहीं है। अच्छा इतनी देर लग गई तो क्वेश्चन रॉन्ग है। अच्छा एक बात बताओ, अगर तुम लोगों को एग्जामिनर बनवा दिया जाए तो क्या करोगे तुम लोग? तुम लोगों को अगर मैं एग्जामिनर बनवा दूं तो तुम लोग क्या करोगे? तुम लोग ले डूबोगे सच में। मैंने फोटो पर डेट नहीं, नहीं डाली, फॉर्म रिजेक्ट तो नहीं होगा ना? रिजेक्ट नहीं होगा, क्यों होगा रिजेक्ट? एक समकोण त्रिभुज, तुम हल्के क्वेश्चन रखोगे ना और सबके नंबर बटे के बटे आएंगे, सबके नंबर बटे के बटे, लगा लो कट ऑफ अब कितने लगाओगे, सबके नंबर आउट ऑफ आउट आएंगे। पेपर आसान दोगे ना तो अगर तीस, तीस लाख फॉर्म भरे गए हैं और मान लो बीस हजार सीट है तो कम से कम बीस लाख लोगों के ना तीस में से वो सौ में से सौ आ जाएंगे, लगा लो कट ऑफ, फार्म कैंसिल हो जाएगा, वैकेंसी कैंसिल हो जाएगी, बना लो पेपर। एक समकोण त्रिभुज का परिमाप साठ सेंटीमीटर है, इसका कर्ण छब्बीस है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल देखो यहां पर अब वो चीज जो हमने पिछले सवाल में, मैं कहता हूं ना मेहनत कभी विफल नहीं जाती, कभी मेहनत बेकार नहीं जाती, या तो जीतोगे या सीखोगे, मैदान में उतरो तो सही है ना, या तो जीतोगे या सीखोगे, हारने का कोई चांस नहीं बनता। अभी पिछले सवाल में हमने मशक्कत की और वो यहां पर काम आएगी, देखना वो सारी की सारी मेहनत इस सवाल में काम आ जाएगी। उसने कहा एक समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज बनाते हैं भाई, उसने कहा इसका परिमाप साठ है और इसका कर्ण छब्बीस है। अब आप देखो छब्बीस है कर्ण, आपने ट्रिपलेट पढ़ा, छब्बीस कर्ण किसमें होता है, छब्बीस जो कर्ण होता है वो किसमें होता है, जल्दी से मुझे बताओ उस ट्रिपलेट का नाम जिसमें छब्बीस कर्ण होता है, जल्दी से बताओ बच्चा। छब्बीस कर्ण होता है जिसमें, जिसमें जिस ट्रिपलेट में हमारा हाइपोटेनस छब्बीस होता है वो कौन सा ट्रिपलेट है, पीछे पलट के बताओ जल्दी से। दस चौबीस छब्बीस तो नहीं होता है, दस चौबीस छब्बीस तो नहीं होता है, बिल्कुल होता है सर, एक साइड दस हो जाएगी, एक साइड चौबीस हो जाएगी। उसने परिमाप साठ कहा है, देख लो साठ ही मिलेगा। छब्बीस और चौबीस कितना होता है पचास, पचास और दस साठ, आपका परिमाप भी साठ है। उसने कहा इसका क्षेत्रफल बताना है, एक बटे दो गुणा दस गुणा चौबीस।
आ गई ना पिछले सवाल की मेहनत काम यहाँ पर, ऑप्शन नंबर ए, चौबीस पंजे एक सौ बीस। मेहनत कभी बेकार नहीं, किसी सवाल में घुस जाओ, आप गलत कर रहे हो ना करो, रटो मत चीजों को। पिछले सवाल में एक बच्चा कह रहा है सर ये ट्रिपलेट होता है सोलह तिरसठ और पैंसठ का होता है, ठीक है, निकाल के देखेंगे जरूर हम। हमने निकाला और हमने वहां से कुछ चीज सीखने को मिली कि अगर यहां पर एक साइड हमको मिली तो ट्रिपलेट से बाकी दो साइड निकाल लेंगे। बच्चे अगर आपको चलो सपोज that आपको 26 वाला ट्रिपलेट नहीं पता, अगर आपको 26 वाला ट्रिपलेट नहीं पता तो कैसे करें? देखना, आपको एक पांच बारह तेरह का ट्रिपलेट तो पता है भाई, पांच बारह तेरह बड़ा कॉमन सा ट्रिपलेट है। 26 को आप लिख सकते हो तेरह गुणा दो, लिख सकते हो कि नहीं, तेरह गुणा दो, तो तेरह पांच बारह और तेरह का ट्रिपलेट तो पड़ा है। अब इसके साथ भी दो की गुणा हो रही है तो इसके साथ भी दो की कर दो और इसके साथ भी दो की कर दो, तो मिल गया ना ट्रिपलेट दस चौबीस छब्बीस का। ऐसे ही तो बना ये, ऐसे ही तो बना दस चौबीस छब्बीस का ट्रिपलेट। तो दोनों को गुणा करके दो सौ चालीस बटे दो एक सौ बीस आपका आंसर आ जाएगा। ये सवाल करना, करो बच्चा, इस सवाल को करो, क्या होगा इसका आंसर? साइड करना इसको। भाई साहब ये होता है एग्जाम का डर। बच्चे बाईस सौ से स्टार्ट हुए थे क्लास और बाईस सौ प्लस ही है अब भी। ये होता है एग्जाम का डर। अगर एग्जाम नहीं होता, वैकेंसी नहीं आ रही होती ना, तो भाई साहब मंजाल है अगर mensuration पे मुझे आठ सौ बच्चों से ज्यादा मिल जाते तो। आठ सौ बहुत बड़ी वैल्यू कह दी मैंने आपको, चाहे कितने बच्चे लाइव चल रहे हो, लेकिन पता है कि दो महीने बाद पेपर है यार, पढ़ना तो है, पढ़ लो भाई, कहाँ जाओगे। This is called fear. देखो अब कर दूंगा, लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद छुट्टी कर दूंगा। देख लो, एक डाकिया उत्तर की तरफ एक सौ बीस मीटर की दूरी पर एक पत्र देने के लिए जाता है, उत्तर की तरफ, उसके बाद वह पूरब की तरफ पचास मीटर की दूरी एक अन्य पत्र देने के लिए जाता है, तो आरंभिक तथा स्थान के बीच की न्यूनतम दूरी क्या है? समकोण त्रिभुज का सवाल है, समकोण त्रिभुज का सवाल है। एक डाकिया उत्तर यानी कि नॉर्थ की तरफ गया एक सौ बीस मीटर और उसके बाद वह पूर्व की तरफ पचास मीटर गया, यहां पहुंचा, तो उसने कहा कि आरंभिक से न्यूनतम दूरी, बच्चे मिनिमम डिस्टेंस तो यही होगी, न्यूनतम दूरी मिनिमम डिस्टेंस तो यही होगी कि नहीं? बिल्कुल होगी। अब आप कहो सर जी न्यूनतम दूरी जैसे गया वैसे ही बताओ, जैसे गया वैसे ही बताओ। अब <laughs> इसके एक स्टोरी बताता हूं मैं आपको। न्यूनतम दूरी बच्चे यही होगी, न्यूनतम दूरी। गए क्या, एक बार हम घूमने गए थे इधर, मतलब, आ, उत्तराखंड की तरफ, तो हम तीन चार दोस्त थे। अब एक पहाड़ पर चढ़ना था, तो घूमते रहे घूमते रहे घूमते रहे घूमते, चार घंटे में उसके ऊपर पहुंचे, उस पहाड़ के ऐसे ऐसे घूमते घूमते।
ऊपर पहुंच के एक दोस्त सर पकड़ के बैठ गया मेरा, रोने लगा, क्या कह रहा है कि यार बेवकूफ है इंजीनियर, इन्होंने सीधा रास्ता ही क्यों नहीं बना दिया, दस मिनट में पहुंच जाते हम ऊपर चोटी पे, पूरे घुमाते गए, चार घंटे घुमाते गए, सर में दर्द और कर दिया। तो वो ऐसे नहीं होता, सीधा आप चढ़ जाओगे, है ना। तो लेकिन वो न्यूनतम दूरी बोली उसने, उसने कहा ये पहाड़ है, ये पहाड़ है, ऐसे ऐसे घूम के गए हम ऊपर, मतलब वहां पर रिसोर्ट था, ऊपर पहुंच के कहने लगा यार ऐसे ही क्यों नहीं चढ़ गई थी हमारी गाड़ी। उसने थोड़ा सा बुद्धि का प्रयोग कम किया, लेकिन न्यूनतम दूरी उसने बताई। तो वही मैं बता रहा हूं आपको, ये न्यूनतम दूरी है यहां से यहां तक की, मतलब स्टार्टिंग पॉइंट से एंड पॉइंट को जोड़ दो, वही न्यूनतम दूरी हो जाएगी। अब यहां पर ये पचास है भाई, ट्रिपलेट बनाओ, क्या मैं इसको पांच गुणा बारह, पांच गुणा दस लिख दूं, क्या मैं इसको पांच, क्या कर दूं इसको मैं दस गुणा बारह, तो पांच बारह और तेरह का ट्रिपलेट मिला ना आपको, क्या मिला, पांच बारह और तेरह का ट्रिपलेट। तो दस दस की गुणा हो रही है, तो यहां भी दस कर दो, कितना आ गया एक सौ तीस आ गई भाई न्यूनतम दूरी, कितनी आ गई एक सौ तीस आ गई। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। चलते हैं, ये होमवर्क का क्वेश्चन देता हूं आपको बच्चे, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और कल मैं आपको चतुर्भुज यानी कि क्वाड्रिलेटरल करा दूंगा, जिसमें स्क्वायर पढ़ेंगे, रोम्बस यानी कि सम चतुर्भुज पढ़ेंगे, और अपना रेक्टेंगल पढ़ेंगे जिसको आयत बोलते हैं, और समलंब चतुर्भुज यानी कि ट्रेपेजियम वगैरह, ये सारे मैं कल कंप्लीट करा दूंगा। और mensuration 2D आपकी कल कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। जितना आपको मैंने आज कराया है इसका रिवीजन जरूर करना, जो फॉर्मूलेज लिखवाए हैं रट्टा मारना उनका खूब। तो ट्रायंगल की सारी चीजें खत्म हो गई। बाकी मिलते हैं कल के सेशन में। Thank you, bye bye, जय हिंद।